नमस्कार, hello and welcome. SSC Adda 247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, जहां हम और आप आज एक साल के करंट अफेयर की क्लास करने वाले हैं। जैसा कि हमने आप सबसे कहा था कि आज की क्लास हमारे ऐप पे तो होगी ही होगी, साथ ही साथ यूट्यूब पे भी होगी। तो आप मुझे ऐप पे भी देख रहे होंगे इस समय, और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सेम समय में मुझे यूट्यूब पे भी दिख रहे हैं। तो मुझे आप सबके कमेंट और सारी चीजें क्लियर हैं। अब एक आ, सबसे पहले मुद्दे की बात कर लूं, फिर एक और मुद्दे पे आता हूं। सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट्स को जितने ने भी मुझ पे ट्रस्ट करके आ, ये एक साल के करंट अफेयर मुद्दा, सब पूरी बात पे सबसे ज्यादा जरूरी बात क्या है, एक साल का करंट अफेयर। आज आपके तारीख हो गई है 19 मार्च। आज सुबह तक के करंट अफेयर को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। आज सुबह तक के करंट अफेयर को इस पे मैंने ऐड किया है। और मैंने अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स को क्या किया था, मैंने अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पे सर वो ऐप लिंक लगाइए, मैंने अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स को आ, कहा था और एक बैच पूरा का पूरा करवा दिया था। करीब दो हजार रुपए का बैच था वो। मैंने उसमें एक कूपन कोड बताया था और उसके जरिए आप आ, सब लोग जुड़े थे। मैं क्योंकि लेक्चर जब एक बार शुरू हो जाएगा ना, तो उसके बाद फिर मैं इधर की बात नहीं कर पाऊंगा। शुरू के दो मैं जो आपको बात कर पाऊंगा बस वही बात कर पाऊंगा, ठीक है ना। नहीं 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 नहीं, जो शुरू के दो मिनट में बात कर पाऊंगा, ठीक है ना, मैं जो बात कर पाऊंगा वही कर पाऊंगा। तो इसलिए मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, एक सेकेंड आप लोग के लिए एक टेक्निकल काम कर दूं। ये आशुतोष त्रिपाठी इसमें लिखा हुआ है, ठीक है ना, यहीं से कर लीजिए, चला गया आपको, ठीक है। तो आ, मैं आप रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी भी जो लोग इस फ्री पेड, जिसमें कि ई बुक्स हैं, टेस्ट सीरीज हैं, वीडियो कोर्स हैं, ये सारी कुछ हैं, उनके लिए मैं एक छोटा सा ऐप लिंक लगवा रहा हूं। उस ऐप लिंक के जरिए जो मेरे यूट्यूब के दोस्त देख रहे हैं, उस ऐप, सोनू सर जल्दी कर दीजिएगा, उस ऐप लिंक के जरिए आप उस बैच को पा सकते हैं। इसी लेक्चर के बीच में मैं उसके बारे में आपको बता दूंगा यूट्यूब के।
अब एक और छोटी सी बात सुन लो, मैंने बहुत शुरू में कहा था तीन हजार स्टूडेंट्स के लिए मैं लाइव आ जाऊंगा, ठीक है ना, मैं तीन हजार स्टूडेंट्स के लिए लाइव आ जाऊंगा पेड बैच में। अभी यूट्यूब वाले बच्चे आप लोग थोड़ा सा रुकेंगे, लेकिन आपको पता है इस बैच में कितने स्टूडेंट आ गए? करीब करीब नौ हजार आठ सौ, दो सौ कम हो गए, नहीं दस हजार स्टूडेंट्स हैं। और आज संडे का दिन, टेक्निकल टीम यहाँ पे अवेलेबल नहीं, बहुत ज्यादा टेक्निकल टीम। अब मैं दस हजार स्टूडेंट को इतनी बड़ी स्क्रीन पे कहाँ से देख पाऊंगा? मैंने सोचा था कि तीन हजार, टेक्निकल टीम ने मेरी हेल्प की कि यस सर थ्री थाउजेंड स्टूडेंट ओके, लेकिन का इतना प्यार इतना सपोर्ट मिला कि मैं ब्लास्ट कर गया। दस हजार दो सौ कम दस हजार स्टूडेंट इस को ऐप के माध्यम से ले रहे हैं, और कुछ तो यूट्यूब पे है, यूट्यूब वाले स्टूडेंट वो ठीक है जो मैं देख पा रहा हूँ करीब जितने स्टूडेंट हैं, लेकिन और लेकिन जो आपके अच्छा यूट्यूब पे थोड़ी साउंड प्रॉब्लम आ जा रही है, मैं उसको सॉल्व करवा रहा हूँ आप लोगों के लिए। आ, आप लोगों के लिए तो वॉइस क्लियर है ना? आप लोगों के लिए क्या चीज ठीक है, हाँ आप लोगों के लिए तो वॉइस क्लियर है ना? यस सर। थोड़े से यूट्यूब वाले बच्चों के लिए अभी वॉइस प्रॉब्लम जारी, एक साथ दस हजार स्टूडेंट यूट्यूब पे भी स्टूडेंट हैं, यहाँ भी करीब आठ सात आठ हजार स्टूडेंट हैं, तो वो एक बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है हम लोगों के लिए, ठीक है ना। वो एक बड़ी प्रॉब्लम आ रही है कि भैया यूट्यूब के स्टूडेंट्स के लिए आप जाने लगी, क्लियर है भाई मेरे यूट्यूब वाले स्टूडेंट्स आपके लिए देखो पेड वालों के लिए थोड़ा सा बच्चों आप लोग जाओ, यूट्यूब वाले बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, उसको सॉल्व कर लूं फिर मैं पढ़ाना शुरू करता हूं। तब तक आ, क्या प्रॉब्लम जा रही है? हाँ सर, हाँ यूट्यूब पे आवाज़ नहीं जा रही है, वो मैं हाँ अब यहाँ टेक्निकल टीम के लोग हैं, अब वो एक आध लोग ही हैं, सही करवाइए उससे। आ, क्लियर हो गई वॉइस? अब बताइए यूट्यूब पे वॉइस क्लियर हुई? वॉइस प्रॉब्लम यूट्यूब, ठीक है ना? क्या अब क्लियर हुई? एक बार माइक पे सुनो। पेड वाले बच्चों को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना? जो पेड में हमारे बच्चे हैं जिनको मैंने ये बैच फ्री दिया है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं। यूट्यूब पे दिक्कत आ रही है तो वो भी हमारे ही स्टूडेंट हैं यार, हमारे ही दोस्त और भाई हैं, बहन हैं, उनको कैसे छोड़ सकते हैं। क्या वॉइस क्लियर हुई? क्या वॉइस क्लियर हुई सभी के लिए? बताइएगा। आप, आप लोग चेक कर लीजिए, क्लियर है? यूट्यूब का कमेंट देखिए, वॉइस ओके? वो धीमे करके सुन लो, ठीक है। सोनू सर पीपीटी चेंजर, ठीक है। तो आई होप अब क्लियर है, आई होप अब क्लियर है, यूट्यूब के लिए भी और पेड के लिए भी, सभी के लिए क्लियर है, सभी के लिए क्लियर है। यस सर। तो मैं पूरी चीजें शुरुआत से सुनो, अब पूरी चीजें शुरुआत से सुनो। सबसे पहले, सबसे पहले एक काम करिए आप लोग, अभी भी जो हमारे स्टूडेंट, जो हमारे स्टूडेंट अड्डा के ऐप को यूट्यूब पे डाउनलोड नहीं कर पाए हैं, देखो ऊपर एक कमेंट बॉक्स में लिंक चल रही है, उसको डाउनलोड कर लो। मैं बैच के लास्ट में, पढ़ाने के लास्ट में या बीच में कहीं एक दो हजार रुपए का बैच है उसे टोटली फ्री करने वाला हूं, ठीक है। हमारे सारे स्टूडेंट जानते हैं, ठीक है। तो मैं एक लास्ट टाइम बोल रहा हूं, देखो यूट्यूब पे एक लिंक लगी है, जो लोग डाउनलोड नहीं कर पाए हैं ऐप को डाउनलोड कर लें। मैं इसी लेक्चर के बीच में एक दो हजार रुपए का कंप्लीटली फ्री करने वाला हूं, पहली बात। दूसरी बात, अब शुरुआत करते हैं एक साल के current affairs का। आने वाले दो घंटे तक हम लोग कोई इधर उधर की बात नहीं करेंगे, ठीक है ना, कोई इधर उधर की बात नहीं करेंगे। मेरे सारे पेड बैच के स्टूडेंट, मुझे यहाँ पे सभी के कमेंट्स दिख रहे हैं, यहाँ पे सभी यूट्यूब स्टूडेंट्स के कमेंट दिख रहे हैं। तो एक बार आप लोग जय हिंद का नारा लगा दें और कमेंट करना रोक दो। सिर्फ आप आंसर कमेंट करोगे, कमेंट करना रोक दो। और चूंकि दस से ज्यादा हजार स्टूडेंट ऐप और यूट्यूब पे, ढाई तीन हजार स्टूडेंट यूट्यूब पे और सात से आठ हजार पेड में चल रहे हैं, तो इसलिए मैं कैमरा ऑन करूंगा ना तो तुम लोग का आवाज प्रॉब्लम आ जाएगा। अभी वॉइस प्रॉब्लम यूट्यूब पे थी, इसलिए मैं तुम लोग के कैमरे को अभी ऑन नहीं करूंगा। क्लियर है, समझ रहे हो मेरी बात? अगर मैंने कैमरा ऑन किया, इतना डाटा खींचेगा तुम लोगों का कि वो प्रॉब्लम में आ जाएगा, तुरंत वॉइस दिक्कत कर देगी। तो पहले पढ़ लिया जाए, उसके बाद लास्ट में कैमरे को देखा जाएगा, ठीक है ना। पहले पढ़ाई जरूरी है ना, कैमरा व्यवहार हम लोग बाद में देख लेंगे, पहले पढ़ाई, पीडीएफ लेकर के जाना, ठीक है, पहले पढ़ाई। चलो तो भारत माता की जय। एक साल के current affairs की क्लास में स्वागत है आपका वरदान के इस छोटे से यूट्यूब क्लास में और पेड क्लास में। तो सबसे पहले जाते हैं, आपका स्वागत, वेलकम। देखो कितना बढ़िया वेलकम कर रहा है। मैंने जनवरी 2022 से मार्च 19 2023 तक के एक एक current affairs को आपके सामने ला करके रख दिया हूं। अगर आने वाला पौने दो घंटा आप मेरा साथ दिए, मैं वचन देता हूं इसकी पीडीएफ में से एक भी क्वेश्चन मुझे उम्मीद है व्यक्तिगत तौर पे बाहर नहीं जाएगी। ये मेरा व्यक्तिगत आपसे अनुरोध है, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। साइलेंट कर लीजिए, ये मेरा आपसे व्यक्तिगत अनुरोध है। तो लेट्स स्टार्ट। है क्या जनवरी 2022, सोचो 14 महीने का करंट कवर करने जा रहा हूं। जनवरी 2022 से मार्च आ, 2022 तक के ये 400 प्लस हो गए हैं। मैंने सुबह इसमें 50 और जोड़े हैं, आज 19 मार्च तक के जोड़े हैं। मस्त पीपीटी है ना, है? तो शुरू करें, ऐसे नहीं लग रहा है वो जैसे हम लोग समाचार पढ़ते हैं, नमस्कार दूरदर्शन पे आपका स्वागत है, और दूरदर्शन के इस समाचार में भारी बारिश के साथ गरज चमक के साथ वर्षा होने की उम्मीद है, पप्पू की भैंस भाग जाएगी और उसकी गाय कल दूध नहीं देगी, कुछ इस तरीके का, समझ रहे हो ना। अरे कर न रहे यार शुरू, ठीक है। तो सब लोग रेडी? यूट्यूब वाले मेरे बच्चों दोस्त रेडी, ठीक है ना, सब लोग रेडी? तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके, अच्छा मैंने शुरुआत करूंगा मार्च से, क्योंकि लेटेस्ट आठ महीने आता है ना, तो मार्च फिर फरवरी फिर जनवरी दिसंबर नवंबर, सही निर्णय है ना, क्योंकि लेटेस्ट वाले आठ महीने आपका मन लगे ना लगे आप भाग लो, तब तक मैं जरूरी तो पढ़ा दूं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, सेंट्रल बैंकिंग द्वारा, ये अभी 20 दिन के हैं तो आपको ज्यादा ताजा होगा, चलिए आंसर करिए। सेंट्रल बैंकिंग द्वारा 2023 के लिए गवर्नर ऑफ द ईयर, ठीक है ना, गवर्नर ऑफ द ईयर के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? बच्चा बच्चा जानता है कि शशिकांत दास जी को सम्मानित किया गया, शशिकांत दास जी को। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ये मेक इन इंडिया और मेक फॉर द वर्ल्ड, वर्ल्ड के उदाहरण माने जाने वाले पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल। ऐसा पहली बार हो रहा है कि भारत कपड़ों का पार्क, फैक्ट्रियों का पार्क खोलने जा रहा है। वो कहां कितने खुल रहे हैं? तो सर ये खुल रहे हैं आपके साथ, ठीक है ना, ये खुल रहे हैं आपके साथ। अगला देखिएगा, अभी हाल ही में केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव द्वारा की गई घोषणा के अनुसार, अश्विनी वैष्णव द्वारा की गई घोषणा के अनुसार भारतीय रेलवे किस वर्ष, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो लोग एएलपी वगैरह रेलवे की तैयारी कर रहे हो लल्ला, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और इसका राइट आंसर है 2030 तक, ठीक है ना, 2030 तक। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश ने अभी हाल ही में क्वाड विदेश मंत्रियों की बैठक की है? देखो जी ट्वेंटी की बैठक हम लोग कर रहे हैं, एससीओ की बैठक हम लोग कर रहे हैं, और क्वाड की बैठक भी हम ही लोग कर रहे हैं, क्वाड की बैठक भी हम ही लोग कर रहे हैं, ठीक है ना, क्वाड की बैठक भी हम ही लोग। अगला, निम्न में से किस राज्य में युवा उत्सव भारत एट द रेट 2047 का शुभारंभ किया गया है? हम लोग बात करेंगे, लेकिन अब इस डेढ़ घंटे में कोई बातचीत नहीं, सीधे पढ़िए, ठीक है ना, सीधे पढ़िए। तो इसका राइट आंसर है आपके बी ऑप्शन, पंजाब, ठीक है ना, पंजाब में। अच्छा, पंजाब में अभी इंटरनेट भी एक दिन के लिए बंद कर दिया गया था, पूरे दिन के लिए। नेक्स्ट, निम्न में से किसके द्वारा दुनिया का सबसे लंबा बांस बैरियर शुरू किया जाएगा? ये मार्च 2023 के current affairs हैं। इसके बाद फरवरी, फिर जनवरी, फिर दिसंबर, ऐसे पीछे की तरफ जाएंगे हम लोग। तो निम्न में से किसके द्वारा दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया गया है? सर दुनिया का पहला बांस बैरियर भारत के द्वारा लगाया गया है। नेक्स्ट, निम्न में से किसने 2022 के लिए BBC Indian sports women of the year का अवार्ड जीता है? मैं विश्वास करो, अभी मार्च जनवरी फरवरी का पढ़ लो, फिर ऐसे ऐसे क्वेश्चन है 50 क्वेश्चन के बाद ना तुम हर क्वेश्चन पे ताली ना बजवा दूं तो तुम नाम बदल देना, नाम बदल के सर जी रख देना, अभी सर कहते हो ना, मीराबाई चानू, ठीक है ना, स्पोर्ट्स वुमेन, ये इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है ना। ये जिन क्वेश्चन पे मैं हैश टैग कर दूं उनका स्क्रीनशॉट रख लिया करो, वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे ऐसा कोई क्वेश्चन है ही नहीं जो आप छोड़ सको। हाल ही में जारी किए गए चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? बताइएगा, भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो सर भारत को स्थान मिला है आपके 108वां, और कहा जाता है कि भारत का लोकतंत्र बड़ा मजबूत है, यही मजबूत, ये विदेशी हैं यार, इनका ना कुछ चलता उलता नहीं है। नेक्स्ट, निम्न में से किसे नए लेखा महानियंत्रक के रूप में नियुक्त किया गया है? नए लेखा महानियंत्रक के रूप में नियुक्त किया गया है, किसको नियुक्त किया गया है? मेरे वो स्टूडेंट जो मुझे यूट्यूब से देख रहे हैं, इसी लेक्चर के लास्ट में मैं एक दो हजार रुपए का बैच फ्री करने वाला हूं।
आप एक काम करें, बीच में एक आध मिनट निकाल के वो जो अड्डा की ऐप दी हुई है उसको डाउनलोड कर लीजिए, फ्री का है, 10-15 एमबी लगेगा या 20-25 लग जाए। फिर मैं एक कोड बताऊंगा, वो करके आपको एक बैच, एक ई बुक, एक कुछ टेस्ट सीरीज, ये सारी फ्री करने वाला हूं, ठीक है ना। और हमारे गवाह हैं यूट्यूब स्टूडेंट्स पेड वाले जो मुझे देख रहे हैं कि मैंने ये सब करके उसी में क्लास ले रहा हूं, ठीक है ना। अगला, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी को अभी हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? पूरा मोहल्ले का नाम इसी में आ जाए, नहीं पूरा मोहल्ले का नाम इसी में आ जाए। और सर ये नियुक्त हुए हैं कतर के, ठीक है, नियुक्त हुए हैं कतर के। अगला, ठीक है ना, नियुक्त हुए हैं कतर के। निम्न में से किसे प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार, प्रित्जर आर्किटेक्चर, धन्यवाद सर, प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है? प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 सर ये चुना गया है सर डेविड चिपरफील्ड को, सर डेविड चिपरफील्ड को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है ना, निम्न में से किसे वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है? बताइएगा। आज जो भी स्टूडेंट डेढ़ से दो घंटे साथ दे देगा, मैं लिख के दे रहा हूं कि आज के क्वेश्चन से पांच से आठ नंबर current affairs में आएगा। नेफ्यू रियो, अभी अभी तीन राज्यों में चुनाव हुआ था, वहां पे तीन नए मुख्यमंत्री, ग्यारह राज्यों के राज्यपाल और मुख्यमंत्री बदल गए हैं। एक क्वेश्चन यहीं से रहेगा। नेफ्यू रियो सर आपके नागालैंड से एक जगह के माणिक शाह जी बने हैं त्रिपुरा के, ठीक है ना। रामचंद्र पौडेल इंपॉर्टेंट है, पड़ोसी देश के राष्ट्रपति बने हैं, विद्या देवी भंडारी जी की जगह बने हैं। दोहरा लो सर, नेपाल, ठीक है ना, नेपाल। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस देश ने 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा शुरू की है? निम्न में से किस देश ने महिलाओं के लिए 25, सर इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन कोलंबिया। अगला, चीन सीमा के पास इलेक्ट्रॉनिक और मैकेनिकल इंजीनियर्स इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी। जो लोग आईबी का एग्जाम देने जा रहे हैं वो आईबी, सेना, रॉ, उनके क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन गीता राणा जी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस राज्य में दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का, वैसे तो हम लोग स्टैटिक में पढ़े हैं कि गोरखपुर उत्तर प्रदेश का प्लेटफॉर्म सबसे बड़ा था 1300 समथिंग, लेकिन अब वो नहीं रह गया। कर्नाटक का सिद्ध रूधा रेलवे स्टेशन डेढ़ किलोमीटर लंबा है, ठीक है ना। दूसरे नंबर पे गोरखपुर वाला है, तीसरे नंबर पे केरल का कोल्लम है। नेक्स्ट, बातचीत मत करो लल्ला, अपने भविष्य के लिए युद्ध करना है। मुझे भी लगातार पौने दो घंटे बोलने दो, फिर हम लोग व्यवहार बनाया जाएगा, ठीक है ना। लेकिन अभी यूट्यूब पे भी कोई कमेंट नहीं, पेड बैच में भी कोई कमेंट नहीं, सिर्फ केयर करो क्वेश्चन पे। अभी हाल ही में नई खेल नीति, नई खेल नीति उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च की है, उत्तर प्रदेश। अगला, अभी तुम देखना 50 क्वेश्चन के बाद क्वेश्चन का लेवल कैसे चेंज होगा। ये तो मार्च अप्रैल के हैं ना, अभी मार्च और फरवरी के हैं। अभी देखना थोड़ा सा पीछे जाओ, एक एक चीज मतलब ना रोंगटे खड़े करवा दूंगा क्वेश्चंस के माध्यम से कि यार ये देखो ये है क्वेश्चंस, और अपने आप पे तुम्हें पछतावा हो जाएगा कई क्वेश्चन में कि ये वाला तो पढ़े थे, इसका क्या हुआ। पहली एशिया सर सुरेखा यादव, ठीक है ना, वंदे भारत ट्रेन को रन करा रही हैं। अगला देखिएगा क्वेश्चन, निम्न में से किसे व्यास सम्मान, मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं यहां से बोल रहा हूं जरा इसको सुन लो। व्यास सम्मान, सरस्वती सम्मान, ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी, ये चार पुरस्कार जिसको याद रहेगा एक नंबर कंफर्म ले जाएगा। व्यास सम्मान, साहित्य अकादमी, ज्ञानपीठ और बिहारी पुरस्कार, और ये सारे, ये चार पांच पुरस्कार हैं, ये आते ही आते हैं। French Open, Australian Open, Wimbledon और यूएस ओपन एक नंबर कंफर्म। ऑस्कर और नोबल से एक नंबर कंफर्म, ठीक है ना। तो ये आपको करना पड़ेगा। ज्ञान चतुर्वेदी, इनकी किताब भी आपसे पूछ सकती है। इनकी किताब का नाम है लल्ला पागल खाना। 2018 में इन्होंने हास्य व्यंग लिखा था, दैट इज पागल खाना, ठीक है ना, दैट इज पागल खाना। ये क्या प्रॉब्लम है, ये हमारे पेट वीडियो नहीं आने सर, सर स्क्रीन स्क्रीन, हाँ ठीक है ना, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं इसको देख लूंगा, मैं इसको देख लूंगा।
हम्म हम्म, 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 वही वही
थोड़ी सी भी अगर दिक्कत लगे तो ये लेक्चर यूट्यूब पे भी चल रहा है, ठीक है ना। थोड़ी सी भी दिक्कत महसूस हो तो ये लेक्चर यूट्यूब पे भी चल रहा है, मिस मत करो। ये लेक्चर यूट्यूब पे भी चल रहा है, मिस मत करिए। पेड बैच के साथ साथ यूट्यूब पे भी चल रहा है, ठीक है ना। पेड बैच के साथ साथ
रिफ्रेश करने
अपने पूरे जितने हमारे पेड बैच के स्टूडेंट हैं, एक बार अपने सिस्टम को रिफ्रेश कर लो, एक बार अपने सिस्टम को रिफ्रेश कर लो।
जिनको केवल वॉइस जा रही वीडियो नहीं आ रही।
जिनको भी ऐसी दिक्कत आ रही है कि सर आपकी वीडियो रुक गई, वो आपके यहाँ का इंटरनेट जब जब फ्लक्चुएट होगा ये हो जाएगा, एक बार अपने आप को रिफ्रेश कर दो, अपनी वीडियो को रिफ्रेश कर दो, ठीक है ना। हाँ, जिनको मेरी वीडियो नहीं आ रही है वो रिफ्रेश कर दें एक बार। बाकी देख लो सारे पेड क्लास के बच्चों को, मतलब यूट्यूब पे भी ये लेक्चर चल रहा है, ठीक है ना, यूट्यूब पे भी ये लेक्चर चल रहा है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य रेशम उत्पादकों के लिए केसम रेशम कीट योजना, रेशम कीट योजना कौन ला रहा है? A option Uttarakhand, A option Uttarakhand ला रहा है। याद रखना, थोड़ा दिक्कत मत करो, एक बार अपने आप को रिफ्रेश करो, नहीं हो रहा है तो यूट्यूब पे भी मैं हूं। अभी हाल ही में carbon, most important question, carbon dioxide समुद्र के नीचे करने वाला पहला है डेनमार्क, ठीक है। पहला देश कौन सा है? डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, स्कॉट होम इंटरनेट सीपरी के अनुसार, शॉर्टकट में सुनो, सीपरी के अनुसार सबसे ज्यादा हथियार कौन सा देश खरीदता है? अरे सर यूपी, बिहार, कर्नाटक, असम सब कट्टा पॉकेट में लेके चलते हैं, भारत से ज्यादा कौन खरीदेगा हथियार है? अब यूपी में देखो, यूपी में तो एक बार हुआ था ना, उत्तर प्रदेश पुलिस का एक वीडियो आया था जिसमें ठाए ठाए मुंह से ही गोली चला दिए थे लोग। तो हथियार हम लोग खरीद रहे हैं और मुंह से ही गोली ठाए ठाए मारते हैं। एक यूपी की वीडियो वायरल नहीं हुई थी, याद है कि नहीं? <laughs> वो हम भी देखे थे। अब यूट्यूब पे तो हम लोग हैं ही, तो ठाए ठाए गोली चल रही थी उत्तर प्रदेश में। अगला <laughs> तो इसका बी ऑप्शन सही है। अब तुम लोग कभी नहीं भूलोगे कि हथियार सबसे ज्यादा भारत खरीद रहा है और यूपी में गोली ठाए ठाए चल रही है। अगला क्वेश्चन, एरिक गारसेटी, ये बहुत नालायक है, ये भारत का विरोधी है। इसने जब सीएए वाला मुद्दा आया था तो भारत के खिलाफ बोला था। अब ये भारत में अमेरिका का राजदूत है, अब ये भारत में अमेरिका का राजदूत है। अगला क्वेश्चन आ जाओ लल्ला, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किसने चंद्रमा पे मानव को लौटाने के लिए, मानवता नहीं, दया की भावना नहीं, या मानव, मानव को लौटाने के लिए नई पीढ़ी की अंतरिक्ष पोशाक, एक्चुअली नासा ने 1981-82 के कपड़े से काम चला रहा था, अब उसने नया कपड़ा बना दिया है और खास करके महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए कंफर्टेबल है, पुरुष के लिए कहां कहां दिक्कत है पता नहीं भैया। अगला, एशिया का सबसे बड़ा अंतरराष्ट्रीय खाद्य आतिथ्य मेला आहार कहां पे किया जा रहा है? सर आहार किया जा रहा है दिल्ली में, ठीक है ना, दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, तो ये आपके करंट अफेयर की मेरी क्लास चल रही है। अगला आपके महीना आ गया फरवरी 2023, ये मार्च के अब तक के 25-30 बेहतरीन क्वेश्चन। अब आ जाओ फरवरी 2023, सब लोग रेडी हो? फर एक बार लाइक तो कर दो यार मेरे यूट्यूब वाले स्टूडेंट्स। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट, जितने लोग मुझे यूट्यूब से देख रहे हो, आज एक 2000 रुपए का मुझे बैच फ्री कर देना है। उसमें test series, video course, e book बहुत कुछ है, लेकिन उसके लिए लल्ला आपके पास अड्डा का ऐप होना चाहिए। और आप देखिए ऊपर कमेंट बॉक्स में एक ऐप लिंक लगी हुई है जिसमें आशुतोष त्रिपाठी लिखा है, ऐप डाउनलोड कर लो, 20-25 एमबी का फ्री का है यार। और एक 2000 का बैच मैं आपको आज एक कोड बताऊंगा, उससे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है ना। आइए फरवरी, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने नई राजधानी किसे घोषित की? सर विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम। क्लास की पीडीएफ लास्ट में दूंगा, सब लोग बने रहो, नहीं बीच में ही दूंगा, लोग भाग जाते हैं ना। क्लास की पीडीएफ पहले Shane Warne men's test player of the year का अवार्ड। अरे यार आज तो संडे हो गया ना, आज तो पीडीएफ के लिए आए ही नहीं होंगे। मैं कल सुबह जब करंट अफेयर पढ़ाऊंगा वहां पे इसकी पीडीएफ दे दूंगा, कल सुबह 8 एएम, कल सुबह 8 एम पर मेरे करंट अफेयर की क्लास में इसकी पीडीएफ मिलेगी, ये बात याद रखना। कल सुबह 8 बजे इस क्लास की पीडीएफ दूंगा, आज नहीं दे पाऊंगा, आज संडे है, आए नहीं है जो जो पीडीएफ बनाते हैं। आपकी जरूरत है, हमारी आपके साथ दोस्ती है, इसलिए हम आप मौजूद हैं। मैनुएला रोका बोटे, नाम देख रहे हो कितना खोटे, मैनुएला रोका बोटे किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? आप ये महसूस करो कि आप लाइव एग्जामिनेशन हॉल में हो, ये क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर करके देखो, इसका राइट आंसर बनेगा इक्वेटोरियल गिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व आर्द्र भूमि, हर बार का फेवरेट क्वेश्चन, आर्द्र भूमि दिवस। सर विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है, 2 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी हाल ही में किसने जी ट्वेंटी साइबर सुरक्षा अभ्यास और ड्रिल का उद्घाटन किया है? जी ट्वेंटी साइबर सुरक्षा अभ्यास भैया अलकेश कुमार शर्मा ने किया है। जी ट्वेंटी के इस बार मुझे एक द टेन मिनट शो लेना है, मैं सिर्फ जी ट्वेंटी के ऊपर, सिर्फ जी ट्वेंटी के ऊपर बेस्ट फिफ्टी का एक शो लेने वाला हूं। ये मैं आपको कल सुबह आठ बजे की क्लास में बता दूंगा सोच करके कि ये, क्योंकि ना देखो जी ट्वेंटी की कितनी बैठक हो रही है और इससे क्वेश्चन बनेगा। उम्मीद आज वाले भी पीपीटी में कम से कम बीसों क्वेश्चन जी ट्वेंटी के हैं। तो एक सलाह सुन लो, जहां जहां जी ट्वेंटी का क्वेश्चन आवे उसकी स्क्रीनशॉट लेकर के अपने पास रख लो, स्क्रीनशॉट लेकर रख लो, उससे क्या होगा तुम्हारे पास खुद एक तैयार हो जाएगा डेटा। सही कह रहे हैं कि नहीं? आज जी ट्वेंटी के कम से कम बीसों क्वेश्चन इसी में है। भारत की अध्यक्षता में पहली G twenty energy transition working group पांच से सात फरवरी तक किस शहर में होगी? सर ये पहली बैठक हो रही है बेंगलुरु में। सब लोग ओके लिख दो कि यस सर हम लोग जी ट्वेंटी वाला स्क्रीनशॉट रखते जाएंगे, जी ट्वेंटी वाला स्क्रीनशॉट रखते जाएंगे, ठीक है लल्ला सब लोग। अगला, निम्न में से किसने हाल ही में आयोजित इंडियन नेशनल कार चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया? ठीक है ना, इंडियन नेशनल कार चैंपियनशिप का खिताब जीता है साई संजय ने। पहले भारतीय हैं जिन्होंने ऐसा कारनामा करके दिखाया है। हर बार विदेशी लेके जीत जाते थे, वो सब कार तेज चलाते हैं, अब इस बार भारत वाला ही जीता है, कितनी प्राउड की बात है। अगला, पहली बार राष्ट्रीय बीच, अब देखो ये पहली बार हुआ है। तुम आप सभी लोग मेरे क्वेश्चन का आजकल लेवल ध्यान देना और फिर मुझसे कहना सर पढ़ के मजा आया कि नहीं। सर राइट आंसर है सी केरल, राइट आंसर है सी केरल। अगला, अभी हाल ही में अंतरराष्ट्रीय सूरज कुंड मेले के कौन से संस्करण का उद्घाटन किया गया है? ठीक है ना, तो सर ए ऑप्शन छत्तीसवां। अच्छा, पेड बैच के लड़के तो स्क्रीनशॉट ले नहीं पा रहे होंगे, यूट्यूब वाले हमारे जो दोस्त हैं वो स्क्रीनशॉट ले ले रहे होंगे। तो साथ ही साथ ये यूट्यूब पे भी क्लास चल रही है, आप यूट्यूब पे भी आ सकते हो। जितने मेरे पेड वाले बच्चों देख रहे हो आप लोग मुझे, आप यूट्यूब पे भी आके इसको देख सकते हैं ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लें जहां आपको मजा आवे।
आज सुविधा हर जगह है, ठीक है ना, ठीक है। 2027 के फुटबॉल एशियाई कप की मेजबानी निम्न में से किस देश को सौंपी गई है? सर ये सौंपी गई है सऊदी अरब को। देख रहे हो, एक बार फुटबॉल उटबॉल उधर कतर में हो गया, अभी कतर में जब हुआ फीफा तो बड़ा अच्छा आयोजन हुआ, तो हुआ कि अब की बार फिर एशिया वाला भी जो फुटबॉल होगा वो फिर कहां होगा, इधर ही दे दो सऊदी अरब में। जी ट्वेंटी, ठीक है ना, सब लोग एक बार रिफ्रेश कर लो, पेड बैच वाले मेरे जितने स्टूडेंट हैं वो एक बार रिफ्रेश करते रहें बीच बीच में, उससे क्या होगा उनको वीडियो क्वालिटी अच्छी मिलती रहेगी।
रिफ्रेश करने वीडियो नहीं
रिफ्रेश कर लिया करो बीच बीच में। जी ट्वेंटी, अब देखो ये फिर इंपॉर्टेंट है, यूट्यूब के बच्चों, पेड के बच्चों स्क्रीनशॉट ले लो। राइट आंसर है अलकेश कुमार शर्मा, ये तो ले चुके हैं। काला घोड़ा महोत्सव, इस बार का जो CHSL का पेपर हो रहा था कि CHSL की जीडीआर, उसमें ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। काला घोड़ा महोत्सव सर महाराष्ट्र में होता है, मुंबई में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाईसवें रंग महोत्सव, मेला महोत्सव, art and culture question paper में बनेगा ही बनेगा, ठीक है ना। रंग महोत्सव, इसका राइट आंसर है आपके बी ऑप्शन, राष्ट्रीय नाटक विद्यालय, राष्ट्रीय नाटक विद्यालय। अगला, निम्न में से कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नया सदस्य बना है? सबसे लेटेस्ट सदस्य है कांगो, सबसे लेटेस्ट सदस्य है कांगो। अगला, अभी हाल ही में वार्षिक ग्रैमी अवार्ड के कौन से संस्करण का उद्घाटन किया गया? ग्रैमी अवार्ड्स कुछ दिन पहले बटे थे, कुछ दिन पहले सर ग्रैमी अवार्ड्स का पैंसठवां संस्करण है। नेक्स्ट, भारत के पहले हाइड्रोजन कंबस्टन इंजन का अनावरण किया गया। भारत का पहला हाइड्रोजन कंबस्टन इंजन है सर, इसका राइट आंसर है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने। ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं ना बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। हाल ही में किस राज्य में, अब देखो फिर यूथ ट्वेंटी, ये जो यूथ ट्वेंटी की बैठक है जी ट्वेंटी के अंतर्गत की गई है, जी ट्वेंटी के अंतर्गत की गई है, इसका राइट आंसर है असम। मैं इसीलिए कह रहा हूं ना कि ये क्लास यूट्यूब पे भी चले ताकि आप इस, और पीडीएफ इसकी कल सुबह आठ बजे मिलेगी, आठ बजे मेरे यूट्यूब पीडीएफ मिलेगी, कल सुबह आठ बजे इसकी पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश के द्वारा दुनिया का पहला सुपर चुंबक विकसित किया गया है? दुनिया का पहला, मैं कहा हूं ना आज के 400 क्वेश्चन आपको एक बार हिला करके रख देंगे कि गुरुजी मजा आ गया आज के क्वेश्चन पढ़ के। लेकिन तुम लोग देखना थोड़ी देर में स्टूडेंट कम होंगे, सब संघर्ष नहीं करता है, सब लोग थोड़ा थोड़ा आनंद लेते रहते हैं। हाँ दस मिनट देख लिया वीडियो, हाँ हाँ काम हो गया, काम जैसे लगेगा हम पढ़ के आज आईएएसआई बन गए, वो स्थिति मत लाना, ठीक है ना। मैं हमेशा कहता हूं ना, सबको अपने जीवन का संघर्ष करना पड़ता है। मैं एक स्टेटमेंट देता हूं जो तुम लोग हमेशा मेरे मुंह से सुनते होगे कि सबको लड़ना पड़ता है अपना अपना युद्ध, चाहे राजा राम हो चाहे गौतम बुद्ध। तो उस संघर्ष से ना हम बचे ना आप बचे, जब भगवान नहीं बचे तो हम लोग क्या बचेंगे यार। पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब जी को भी अपने हिस्से का संघर्ष करना पड़ा।
ईसा मसीह भी किए हैं, भगवान राम भी किए हैं, गुरु नानक देव भी किए हैं, ये छुपा हुआ बात नहीं है, ठीक है ना। ऑपरेशन दोस्त, ऑपरेशन दोस्त, ठीक है ना। अगला, निम्न में से कौन नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के सबसे ज्यादा स्कोर करने वाले खिलाड़ी बने हैं? बताइए सर, सबसे ज्यादा स्कोर करने वाले खिलाड़ी B option LeBron James, LeBron James. अगला, कामरान अकमल ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया। ये ये भारत को ना दो तीन मैच हराने में बहुत ही दांत बाहर की तरफ निकला रहता था, उठा उठा के एक दो छक्का मार देता था, दिल दुखी हो जाता था। पाकिस्तान का है, कोई बात नहीं, प्लेयर है और भारत टैलेंट की कदर करता है। अड़सठवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय परिधान मेले का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? अड़सठवें भारतीय परिधान मेले का उद्घाटन सी ऑप्शन उत्तर प्रदेश में। निम्न में से किसने association for talent development award 2023 जीता है? Association for talent development award 2023 जीता है किसने, बताइएगा। 2023 किसने जीता है जरा सा हमें बताइए। तो सर वो 2023 जीता है आपके किसने? तो मैं भी एक बार सोच रहा हूं यूट्यूब पे आप लोग के साथ जुड़ जाऊं मैं भी। अच्छा थोड़ा सा भी स्क्रीन से हट जाओ ना तो ये तुरंत गायब हो जाता है। वो एनटीपीसी ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो और नासा द्वारा बनाया गया निसार उपग्रह को किस देश ने लॉन्च किया है? सर निसार लॉन्च कर रहा है भारत, ठीक है ना, निसार लॉन्च कर रहा है आपके भारत। अगले क्वेश्चन पे जाएंगे लला, ये आपको बताना है निम्न में से किस स्थान पर पहली बार, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बनेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। बताओ इसका क्या राइट आंसर होगा? तो सर ये है आपके बी ऑप्शन जम्मू में, ठीक है ना, जम्मू में। अगला क्वेश्चन, मैं भी अपने आप को जरा देखना चाह रहा हूं कि मैं पढ़ा रहा हूं वहां आप लोगों के जो कमेंट वमेंट हैं प्रॉपर चल रहे हैं ना, मैं भी मोबाइल में, हाँ हाँ चल तो रहा है बाकायदे, ठीक है ना, चल तो रहा है, ठीक है। मैं भी यहाँ इसको रख दूं कि सारे हिसाब किताब मुझे भी समझ, ठीक है ना। इसका वॉइस थोड़ा कम कर दूं यार, इसका वॉइस थोड़ा कम कर दूं, हाँ अब आ जाओ। इसका राइट आंसर है अदिति अशोक, ठीक है ना, अदिति अशोक। अब आ जाइए, अभी हाल ही में प्रसिद्ध खिलाड़ी एलेना फॉनचीनी का निधन हो गया, वे किस खेल से संबंधित हैं? एलेना फॉनचीनी, एलेना फॉनचीनी है स्कीइंग से संबंधित, बहुत महान प्लेयर है। हम आप नहीं जानते ना, इसमें हम उसकी गलती थोड़ी है, ये पूछ देगा, बहुत महान प्लेयर है स्कीइंग की ये, जैसे यूं मान लो जैसे क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर, समझ रहा हो ना, इसलिए इसको पढ़ाना पड़ रहा है। रमेश बैस, ग्यारह राज्यों के राज्यपाल बदले हैं, एक राज्यपाल आएगा, सर रमेश बैस बने हैं आपके महाराष्ट्र के, भगत सिंह कोश्यारी जी ने इस्तीफा दिया, ये बने। हिमाचल निकेतन, हिमाचल निकेतन आपके हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने दिल्ली में खोला है, ठीक है ना, दिल्ली कहाँ है? C option. अगला, निम्न में से किसके द्वारा फैमिली आईडी, जैसे आप मध्य प्रदेश में जाइए तो वहां के लोगों के पास एक अपनी लोकल आईडी होती है, समग्र आईडी जिसे कहते हैं। उसी तरीके से उत्तर प्रदेश सरकार ने भी कहा है कि हर फैमिली की एक अपनी आईडी होगी, दैट इज फैमिली आईडी.
हाल ही में गैब्रियल, अभी न्यूजीलैंड में, इंडोनेशिया में और आपके तुर्की में एक जगह इंडोनेशिया में ज्वालामुखी फटा तो न्यूजीलैंड और तुर्की और सीरिया में आपके वो हुआ, क्या बोलते हैं, भूकंप आया, तो वो इंपॉर्टेंट बनेगा न्यूजीलैंड में गैब्रियल। पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? ऐसे क्वेश्चंस ज्यादा बनेंगे पेपर में, ठीक है ना। सर किसने हासिल किया? ए ऑप्शन महाराष्ट्र ने, ठीक है ना, ए ऑप्शन महाराष्ट्र ने हासिल किया है। अगला, भारत का पहला राष्ट्रीय रेल ज्ञान केंद्र निम्न में से किस स्थान पर बनाया गया है? राष्ट्रीय ज्ञान केंद्र, सर ए ऑप्शन दिल्ली में। अगला, यूनेस्को द्वारा निम्न में से किसे शांति पुरस्कार सम्मान से सम्मानित किया गया है? शांति पुरस्कार सम्मान से सम्मानित किया गया है। सर शांति पुरस्कार सम्मान सम्मानित किया गया है एंजेला मार्केल को, एंजल जर्मनी की भूतपूर्व चांसलर थी। निम्न में से भारत, अब देखो फिर जी ट्वेंटी आया ना, जी ट्वेंटी वाले क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट लेते रहो जितने लोग यूट्यूब पे मौजूद हो। पीडीएफ तो कल दे ही दूंगा, इसलिए पेड बैच वाले भी ना परेशान हो, ठीक है ना। इसका राइट आंसर बनेगा ए ऑप्शन पेटीएम। अगला, तर्कस नामक संयुक्त अभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जा रहा है? आर्मी एक्सरसाइज पूछना पूछना है। अभी आईबी का एग्जाम है, उसमें देख लेना एक आर्मी एक्सरसाइज का क्वेश्चन रहेगा। वज्र प्रहार पूछ दे, बोंगो सागर पूछ दे, संप्रीति पूछ दे, अजय वारियर पूछ दे, लेकिन एक पूछेगा। इसका राइट आंसर वो राइट आंसर क्या था इसका? अमेरिका, तर्कस। निम्न में से कौन सा देश पहली बार अंतरिक्ष मिशन पर एक महिला अंतरिक्ष यात्रियों को भेज रहा है? पहली बार सर, पहली बार सऊदी अरब भेज रहा है, ठीक है ना, सऊदी अरब भेज रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली एसी इलेक्ट्रिक, भारत की पहली AC electric double decker bus निम्न में से किस शहर में शुरू की जाएगी? Sir double decker bus Mumbai में शुरू की जा रही है। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश में फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन नहीं किया जाएगा? रिमेंबर दैट, नहीं किया जाएगा। फीफा इस बार ऐसा पहली बार हो रहा है जब तीन देश मिलकर के संयुक्त रूप से आयोजित कर रहे हैं, और इसमें बस एक देश नहीं है, that is Argentina. America, Canada, Mexico, ये तीनों लल्ला मिल करके इसका आयोजन कर रहे हैं, मिल करके आयोजन कर रहे हैं। अगला, अभी अभी जैसे जैसे ये 100, 150, 200 की तरफ जाएगा, क्वेश्चन का लेवल बहुत मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होता जाएगा। साल भर के 400 क्वेश्चन, तो सोचो मैंने खुद कितना छांट करके क्वेश्चन लाया होगा। इस क्लास की पीडीएफ कल सुबह 8 बजे दूंगा, सब लोग आकर के ले लेना, लापरवाही मत करना। आज कुछ लोग लिख देंगे कमेंट बॉक्स में कि सर वो ना हमको पीडीएफ नहीं मिला, तो हाथ जोड़ के कह रहा हूं, सोमवार 20 मार्च की क्लास में सुबह 8 बजे की क्लास में आ जाना, इसकी पीडीएफ दे दूंगा। निम्न में से किस स्थान पर आदि महोत्सव का उद्घाटन किया गया? आदि महोत्सव का उद्घाटन दिल्ली में हुआ। अभी हाल ही में प्रसाद योजना के तहत, प्रसाद योजना के तहत कितने तीर्थ स्थलों का चयन किया गया है? सर प्रसाद योजना के तहत सी ऑप्शन 4 तीर्थ स्थलों का चयन किया गया है।
धर्म गार्जियन, अच्छा देखो धर्म गार्जियन, वीर गार्जियन, ये सब अभी, और सीयू मैत्री, ठीक है ना, सीयू, सीयू मैत्री, सीन्यू मैत्री, ये तीनों के तीनों भारत जापान, सीन्यू मैत्री भारत जापान, धर्म गार्जियन भारत जापान, वीर गार्जियन भारत जापान, ठीक है ना, वीर गार्जियन भारत जापान। अगला क्वेश्चन, तो ए ऑप्शन करेक्ट है। तीन आर्मी एक्सरसाइज जापान के साथ हो रहा है। अगला, निम्न में से किस स्थान पर दिव्य कला मेला, दिव्य कला काला घोड़ा मेला महाराष्ट्र, आदि महोत्सव अलग जगह, आहार महोत्सव दिल्ली में, और ये वाला सी आपके फिर से मुंबई में। यूरोपीय संघ ने, अब देखो यूरोप के जो यूरोपीय यूनियन वाले देश हैं उनके क्या गैस डीजल से अब कारें नहीं चलेगी। वो कब तक ये प्लान किए हैं सर? वो प्लान किए हैं 2035 तक। 2035 के पास वहां यूरोप की में ऐसी कार नहीं चलेगी। कोल्लम जिला भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छा याद रखना, दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म सर कर्नाटक में हो गया है, दूसरे नंबर पे गोरखपुर वाला है, तीसरे नंबर पे ये कोल्लम ही है केरल का, ठीक है ना, और इसका राइट आंसर है केरल। सर भारत का सबसे सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत है कोल्लम। और पंचायती राज पॉलिटी, हो सकता है पॉलिटी में क्वेश्चन न करके इस क्वेश्चन को जोड़ दे, और SSC railway GD MTS IB level तो ऐसा ही रहता है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं करता, थोड़ा सा घुमा करके दे देता है। और मैंने कहा है आज के सेशन में जी ट्वेंटी के ऊपर मैंने बीसों क्वेश्चन लेके आया हूं। जब जब जी ट्वेंटी आ जाए यहां पे स्क्रीनशॉट मार दिया करो, ताकि तुम्हारे पास जी ट्वेंटी का पेपर में क्वेश्चन आना है। भारत उसका अध्यक्ष है, जम्मू कश्मीर में इस बार मेजबानी है। अभी हाल ही में कितने कलाकारों को 2019, 20 और 21 से सम्मानित किया गया? बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार पहली बार दिया जा रहा है, तीनों का इकट्ठा दे दिया गया। और सर ए ऑप्शन 102 कलाकार, 102 कलाकारों का नाम नहीं पूछेगा लेकिन संख्या तो पूछ सकता है ना, पढ़ने का एक अपना तरीका होता है लल्ला। अगला क्वेश्चन, अब ये हम लोग एक साल का current affairs पढ़ रहे हैं, और एक घोषणा, अब जनवरी 2023, दो महीने हम लोग पढ़ लिए, मार्च पढ़ लिए, फरवरी, एक मिनट की एक सूचना ले लो। जितने दोस्त मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं, एक ऊपर लिंक लगी हुई है, उससे अड्डा का ऐप डाउनलोड कर लो, क्योंकि लेक्चर के लास्ट में मैं क्या करने वाला हूं, आपके लिए एक बैच पूरा का पूरा फ्री करने वाला हूं, ठीक है। तो वो अब अगला शुरू करें। जय हिंद लिखो। हाँ मत कहीं शिफ्ट मत करो, सब सही चल। नेक्स्ट पे जाते हैं, ठीक है ना, नेक्स्ट पे जाते हैं। सतर्क नागरिक संगठन द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार निम्न में से किस राज्य ने आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन किया है? आरटीआई जवाबदेही में, ठीक है ना, आ, तो ए ऑप्शन तमिलनाडु, ठीक है ना, तमिलनाडु। अगला, निम्न में से किस राज्य ने लक्ष्मी सिंह को पहली महिला पुलिस कमिश्नर नियुक्त किया है? और जितने लोग मुझे देख रहे हो, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैंने एक बैच लॉन्च किया था वरदान नाम से, वरदान नाम से। आज आप लोग आखिरी तक रुके रहना। मेरे पास लड़कों के तो कम, लड़कियों के एक दो दो लड़कियों के ऐसे मैसेज आए जो थोड़ा सा मतलब बहुत दुखी। एक उड़ीसा से एक कोई लड़की की थी, शायद उसका नाम प्रिया करके कुछ था, उसने लिखा था सर अगर मेरा इस बार MTS का एग्ज़ाम या आईबी का भी देने जा रही हूँ, तेईस को नहीं निकला सर, तो घर वाले शादी कर देंगे। और वो लड़का देखे हुए सर वो मुझे बॉय पसंद नहीं है, वो मुझसे उम्र में बहुत ज़्यादा है, फिर भी घर वाले शादी तय कर दिए हैं। अब मुझे ये बात पढ़ के बहुत बुरा लगा कि यार क्यों कर रहे हो उसकी शादी, अगर आप उनके घर वाले मेरी बात सुन रहे हो तो उस गर्ल ने कहा कि सर मुझे भी सर वरदान बैच पढ़ा दो। मतलब सोचो क्या स्थिति है, सर मैं इस बार जितना कहोगे उतना पढ़ूंगी, कंपटीशन निकाल दूंगी। मुझे अपने से वो बता रही थी, लिखी थी मैसेज में, सर मेरे से बारह तेरह साल उम्र में बड़े हैं वो, और शादी तय कर दी गई है। यार ऐसा समाज में ना हो, ये तुम लोग भी इंश्योर करना, ठीक है ना, गलत है ये सब। और आ, मैंने आज इसीलिए वरदान बैच को कुछ निर्णय लिया है। आप अड्डा का ऐप डाउनलोड करके रखो। मैं सिर्फ उस एक उड़ीसा की लड़की जिसको मैं जानता भी नहीं हूँ उसके लिए मैं ये मदद जरूर करूँगा, क्योंकि नहीं है बच्ची का मन, मेरे छोटी बहन की तरह होगी वो, कुछ तो मतलब उम्मीद लगाई होगी ना, कुछ तो उम्मीद लगा करके मैसेज लिख दी होगी ना कि ये बड़े भाई हैं, ये हमारे गुरु जी हैं, मेरी छोटी बहन होगी, मुझसे उम्र में कम। बच्ची बोली मैं बहुत कम हूँ सर एज में। बुरा लगा मुझे, वो व्यक्तिगत तौर पे मेरे टेलीग्राम पे मैसेज कर दिया, तो मैंने कुछ डिसीजन लिया है, लास्ट में उसके रिगार्डिंग करूंगा, ठीक है ना। खैर इसका राइट आंसर ए है। और यार तुम लोग समाज में ऐसा होने मत दिया करो, तीन तूफान ये सब जो बदतमीज टाइप के लोग समाज में मौजूद है ना, बच्चियों की शादी बहुत जल्दी कर देते हैं, ये सब कर देते हैं, मत होने दिया करो। और लड़कों तुम लोग जिम्मेदारी उठाओ, समझ रहे हो ना दोस्त, तुम लोग जिम्मेदारी उठाओगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा कि हाँ हम लोग हैं महिला सशक्तिकरण के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम 2022, अब देखो ये है अगला, निम्न में से किसने खेलो इंडिया महिला, अब देखो यहां पे क्या है पुरुष, यहां पे पुरुष वाला खिताब मध्य प्रदेश ने जीता है, वहीं महिला वाला खिताब देखोगे तो हरियाणा ने जीता। दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला, भारतीय विज्ञान कांग्रेस का 108वां सत्र कहां आयोजित किया जाएगा? भारतीय विज्ञान कांग्रेस का 108वां सत्र कहां आयोजित किया जाएगा? भारतीय विज्ञान कांग्रेस का 108वां सत्र नागपुर में। 2023, देखो ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन मुझे विश्वास है कि आपको भी रटा हुआ है, क्योंकि भारत के कहने पे इसे मिलेट ईयर घोषित किया गया है। और इसका राइट आंसर है भारत। भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। अब इसी बाजरे को याद रखना, बजट में सुपर फूड भी कहा गया है। तो आपके पेपर में अगर क्वेश्चन आ जाए कि किस फसल को सुपर फूड कहा गया है या किस फसल को अन्न श्री कहा गया है, your answer goes with bajra, millets, मोटे अनाज। ठीक है, अगला, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बन गई हैं? सर पहली महिला अधिकारी शिवा चौहान बन गई हैं। एक रिक्वेस्ट करूं, मुझे नहीं पता कि यूट्यूब पे कितने स्टूडेंट चल रहे हैं, शायद चार साढ़े चार हजार। सौवां क्वेश्चन आते आते तक पांच हजार स्टूडेंट्स प्लीज हो जाइए, ठीक है, पांच हजार। माइक, हाँ, अगला क्वेश्चन बताइएगा, इसका आंसर क्या होगा? हाँ हाँ, वो कम कर लो, ठीक है ना, तो सब फ्लक्चुएट हो जाएगा सर।
वहाँ सब कुछ सेट है, सब कुछ सेट है, कोई दस सेकंड
हम्म, ये भी वो भी सब प्रॉपर है, स्टूडेंट्स को बीच में कोई नहीं आएगा।
दस सेकंड।
दस सेकेंड। अच्छा सुनो यार, देखो हमारे टेक्निकल टीम के मेंबर हमसे कह रहे हैं कि सर अगर स्टूडेंट को आप 20 सेकेंड के लिए यहीं पे छोड़ करके एक दूसरे आ, आ, हाँ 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 आ, करेंगे तो हम आपका एक आ, अच्छे स्टूडियो में सेट कर देंगे। यहाँ पे ना यार बहुत गर्मी हो रही है, एसी बिल्कुल क्लोज है और मैं तो कोट पहना हूँ, हालांकि वो लोग बेचारे यहाँ लगे हुए हैं। तो मैं 20 सेकंड में आपसे दोबारा मिलता हूँ, बस यहाँ से दूसरे स्टूडियो में जाऊंगा, आप लोग यहीं बने रहिएगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इस 20 सेकंड में एक काम कर लो, 20-30 सेकंड में काम कर लो, मैं कम से कम आज 2000 रुपए का एक बैच बिल्कुल फ्री करने वाला हूं। उस बैच में टेस्ट सीरीज, ई बुक सब कुछ है। आप एक काम करिएगा, वो देखो यूट्यूब पे ऊपर लिंक दी हुई है, यूट्यूब पे ऊपर लिंक दी हुई है, उसमें आशुतोष त्रिपाठी लिखा है लल्ला, भरोसा करके उस पे लिंक पे क्लिक करके ऐप डाउनलोड कर लो 20 से 25 एमबी का या 30 एमबी का। और उसके बाद मैं क्या करूंगा, 20 से 25 एमबी का जो डाउनलोड कर लोगे तो इसी लेक्चर के थोड़ी देर में मैं एक कोड बताऊंगा और उस कोड से आपको वो 2000 का बैच फ्री मिल जाएगा। साथ ही साथ जो मेरा वरदान बैच है जिसमें मैं पूरा जीएस पढ़ा रहा हूं अकेले, जो धुआंधार तरीके से चला, उसकी दो वीडियो यूट्यूब पे भी पड़ी हैं। इस बैच को भी आज मैं सच कहूं बहुत नॉमिनल रेट पे, एक मेरी उड़ीसा की छोटी बहन, किसी ने मुझे टेलीग्राम पे मैसेज किया, उसके नाम पे आज मैं इस बैच को लगभग शायद सौ रुपए से भी कम में दे दूंगा। रीजन है यार, अगर मैं ये ना कर पाया ना तो मैं खुद को कभी-कभी ग्लानि महसूस करूंगा, ठीक है ना। तो ये वरदान का, तो आप ऐप डाउनलोड करिए। मैं यहाँ एसी चूंकि नहीं चल रही है, मैं दूसरे वाले स्टूडियो में आ रहा हूँ। 20 सेकंड का गैप आएगा, 20 सेकंड का गैप आएगा, ठीक है ना। तो थैंक यू। 20 सेकंड, 20 सेकंड, मात्र 20 सेकंड, मैं इस स्टूडियो से उस स्टूडियो में गया, ठीक है, थैंक यू। हम्म, तो मैं फिर से 20 सेकंड के एक छोटे से गैप के साथ आपके बाद हाजिर हो गया हूं, ठीक है ना, आपके साथ हाजिर हो गया हूं। तो आई होप आप सब लोग मुझे देख भी पा रहे होंगे, सुन भी पा रहे होंगे। एक बार कमेंट कर दीजिएगा, एक बार मुझे कमेंट कर दीजिएगा कि यस सर सब हो गया, ठीक है ना, ठीक है ना, यस सर हो गया, एकदम ओके चल रहा है, यस सर हो गया, एकदम ओके चल रहा है, ठीक है ना। एक बार बस बता दीजिएगा कि यस सर हो गया, बढ़िया चल रहा है, ठीक है ना, ठीक है। पहला क्वेश्चन डी ऑप्शन सूरत, ठीक है ना, इसका डी ऑप्शन सूरत सही है। अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति का नाम बदलकर क्या किया जाएगा? अहमदाबाद संपर्क क्रांति का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? भैया याद रखना, जिन जिन लोगों का रेलवे का पेपर है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनेगा। अहमदाबाद संपर्क क्रांति का नाम बदल करके अक्षरधाम एक्सप्रेस कर दिया गया है, ठीक है ना, अक्षरधाम एक्सप्रेस कर दिया गया है। अगला, दुनिया का सबसे लंबा क्रूज कहां लॉन्च किया गया? अभी कुछ दिन पहले की बात है कि दुनिया का सबसे लंबा क्रूज बी ऑप्शन भारत से लॉन्च किया गया था, वाराणसी से लॉन्च किया था। और अगर पेपर में लल्ला इसका नाम पूछ दे तो गंगा विलास, ठीक है ना, अगर इसका नाम पूछ दे तो गंगा विलास बता देना, ठीक है, गंगा विलास बता देना। चलिए अगले क्वेश्चन पे जाते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन जागा मिशन के लिए ये इंपॉर्टेंट बनेगा। एक्चुअली देखो हैं तीन चार सौ क्वेश्चन और सब के सब अपने में इंपॉर्टेंट है, मैं किसको कहूं कि छोड़ दूं, किसको कहूं कि ना छोड़ूं। तो जागा मिशन के लिए किसने वर्ल्ड हैबिटेट, हैबिटेट, हैबिटेट नहीं, हैबिटेट अवार्ड 2023 जीता है? उड़ीसा राज्य सरकार ने। निम्नलिखित में से किस राज्य ने हाल ही में ईमो इनू इरिप्ता महोत्सव मनाया है? मेला महोत्सव, इनके क्वेश्चंस पेपर में आने ही आने हैं। राइट आंसर है मणिपुर ने। निम्न में से किस राज्य ने दुनिया के पहले ताड़ के पत्ते के पांडुलिपि संग्रहालय का उद्घाटन किया है? ठीक है ना, हाँ हाँ बिल्कुल, मेरे जो पेड बैच के स्टूडेंट हैं वो हमसे पूछ रहे हैं सर इसका रिकॉर्डेड सेशन मिल जाएगा ना, यूट्यूब पे भी पड़ा रहेगा, तुम्हारे पास भी जो मैंने तुम्हें बैच फ्री में दिया उसकी तीन महीने वैलिडिटी है, तीन महीने तक ये बैच तुम्हारे ही पास पड़ा रहेगा, ठीक है, जब चाहोगे तब हमको रिकॉर्डेड देख लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस स्थान पर जी ट्वेंटी की पहली बैठक का आयोजन किया जाएगा? अब सोचो, मैं बार बार कह रहा हूं जी ट्वेंटी की पहली बैठक का आयोजन ए ऑप्शन पौंडीचेरी में किया जाएगा। निम्न वाई ट्वेंटी, वाई ट्वेंटी समिट के लोगों को लॉन्च किया गया है, वाई ट्वेंटी समिट के लोगों को अनुराग ठाकुर जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। निम्न में से किस राज्य में भारत के पहले पर्पल फेस्ट का आयोजन किया जा रहा है? मेरे तुम लोग ना, जितने लोग मुझे देख रहे हो, मेरे क्वेश्चन का सिलेक्शन जरूर देखना कि गुरुजी आज कैसे कैसे क्वेश्चंस पढ़ा रहे हैं। चार सौ बेस्ट छाटा हूं यार, तो समझ सकते हो कि मेहनत किया हूं कल पूरे दिन इस पे बैठ करके।
निम्न में से कौन सा राज्य पहली बार formula E world championship car की मेजबानी करने वाला है? Formula E world championship car की मेजबानी ए ऑप्शन तेलंगाना करेगा। अगला, वर्ष 2022 में भारत का सर्वाधिक प्रदूषित शहर कौन बन गया है? सर सर्वाधिक प्रदूषित है दिल्ली। अभी जो नई रिपोर्ट आई है उसमें भी दिल्ली है, बीच में कुछ समय के लिए मुंबई बना था, but now currently it is Delhi. हमें पूरी उम्मीद है जब तक अगली रिपोर्ट आएगी आपका एग्जाम हो गया होगा, अगली रिपोर्ट आएगी चार महीने बाद, तो चार महीने के लिए तो दिमाग में बैठा लो कि दिल्ली है। अगला, निम्न में से किस सॉन्ग ने बेस्ट सॉन्ग का गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीता है? सर नाटू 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 नाटू, कहां है नाटू नाटू? ये आर आर। अगला, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 के अनुसार, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 के अनुसार किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? ये ऑप्शन जापान को प्राप्त हुआ है। अगला, इस आ, खेलो इंडिया राष्ट्रीय महिला खो खो लीग, खेलो इंडिया राष्ट्रीय महिला खो खो लीग ये जो है इसको कौन जीता है बताइएगा, किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? ठीक है ना, इसको किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है ये आपको बताना है। तो सर इसको आयोजित किया जा रहा है पंजाब में, ठीक है ना, पंजाब। अगला, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या तय की गई है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या तय की गई है बताइएगा। सर राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम है वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान, वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। अभी हाल ही में जारी 2023 हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को स्थान प्राप्त हुआ है सी ऑप्शन पचासीवां, ठीक है ना, सी ऑप्शन पचासीवां। अगला, विदेशी धरती पर होने वाले किसी भी हवाई युद्धाभ्यास में शामिल होने वाली देश की पहली महिला पायलट कौन बन गई है बताइएगा, पहली महिला पायलट कौन बन गए हैं? ठीक है, देश की पहली महिला पायलट कौन बनी है? ये ऑप्शन अवनी चतुर्वेदी, ये हैं आपके अवनी चतुर्वेदी, ये हैं आपके रीवा मध्य प्रदेश की। ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र का की स्थापना कहां की जाएगी? डेढ़ दो घंटे की क्लास है, अभी का संघर्ष है, कर लोगे डेढ़ दो घंटे इसको लगातार तो भगवान चाहा तो दो चार नंबर current अफेयर के पक्के हो जाएंगे, ठीक है ना। सिर्फ मेरे मेहनत करने को मेहनत नहीं कहते हैं, हमारा तो ये कर्म है, फर्ज है, सब कुछ है, आपके लिए ये पूरा जीवन है, ठीक है ना। तो current अफेयर को बहुत ध्यान से आज पढ़ लो। निम्न में से किसे प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? गोल्डन पीकॉक अवार्ड से जिंदल स्टील एंड पावर को। किस टीम ने पहली बार विपक्षी टीम को 300 रन या उससे अधिक रनों से हराने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है बताइएगा, विश्व रिकॉर्ड बनाया है। A option Bharat, A option Bharat. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, निम्न में से किसने क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड, क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का अवार्ड जीता है। दो चार लोग स्टूडियो के बगल से जा रहे थे खूब शोर शराबा करते हुए, तो मुझे उन लोगों को देखना पड़ा कि भैया शोर मत करो, इधर क्लास चल रही है। अगला, अभी हाल ही में युकी भांबरी ने किसके साथ मिलकर बैंकॉक ओपन टेनिस खिताब 2023 जीता है? बैंकॉक ओपन टेनिस खिताब 2023 जीता है साकेत माइनेनी ने। अगला, निम्न में से दृष्टिहीनता लागू करने वाला, दृष्टिहीनता कानून, देख रहे हो दृष्टिहीनता, दृष्टि क्षमा करिएगा यहाँ कानून शब्द जरूर है, कानून शब्द है। दृष्टिहीनता कानून लागू करने वाला राज्य पहला कौन सा बना है? सर वो बना है आपके राजस्थान। अगला, अभी हाल ही में किसे, देखो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो आप कहोगे सर अजीत डोभाल जी हैं। आप कहोगे कि सर ये कौन है? तो आपके ये तो भैया आपके बी ऑप्शन पंकज कुमार सिंह है, ठीक है ना, बी आ, कोई बात नहीं। वॉइस, वॉइस की दिक्कत, वॉइस की दिक्कत किसको? यूट्यूब वालों को, यूट्यूब, यूट्यूब को। तो वॉइस की दिक्कत जो हमारे यूट्यूब स्टूडेंट्स को है, मैं तुरंत संभाल लूंगा। हो गया, ओके हो गया। चलो भैया बोलो, आवाज ओके हो गई? आवाज ओके? नहीं नहीं, पेड क्लास में तो कोई दिक्कत ही नहीं जाती यार। वो कभी कभार आज यूट्यूब पता नहीं क्या, वो एवोन वास्की साहब पता नहीं क्या लग रहा है, current affairs हमारा पढ़ रहे हैं, अब उनको लग रहा होगा कि <laughs> आशुतोष कहाँ। अब ये सॉल्व हो गई है, आई होप सॉल्व हो गई लल्ला, सॉल्व हो गई ना। चलो अब देखो यार इंटरनेट है, अब यूट्यूब गूगल वाले बैठे बैठे देवता वहां से हिला दे रहे हैं गूगल को। भारत और किस देश के बीच नौसैनिक अभ्यास वरुण का आयोजन किया जा रहा है? ठीक है ना, वरुण का आयोजन किया जा रहा है। A option France, A option France. निम्न में से किसे बहरीन के आईएसए पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? बहरीन के आईएसए पुरस्कार से। सर बहरीन के आईएसए पुरस्कार डॉक्टर सैंडुक रुइत, तुम्हारा नाम रख दें सैंडुक रुइत, चलो मेरा नाम सैंडुक, तुम्हारा नाम रुइत। हे सैंडुक, हाँ वाकई रुइत से बात करनी है। निम्न में से किसने हॉकी विश्व कप के इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है? भैया इस बार इसका भारत में ही आयोजन हुआ है और जीत दर्ज की है नीदरलैंड ने। निम्न में से किस राज्य में सबसे गहराई पर स्थित मेट्रो स्टेशन बनाया जा रहा है? सबसे गहराई पर स्थित मेट्रो स्टेशन महाराष्ट्र में। निम्न में से किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस के, आप सोचो ये जनवरी का current affairs चल रहा है, इसके बाद दिसंबर पढ़ाऊंगा, फिर नवंबर, फिर अक्टूबर, फिर सितंबर, फिर अगस्त, जुलाई, पूरा पिछले मार्च तक चला जाऊंगा। राइट आंसर है बी ऑप्शन फ्रांस। आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज उपलब्ध कराने वाला पहला जिला कौन सा बना है? आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज, सर आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज उपलब्ध कराने वाला वायनाड, केरल में पड़ता है ना, राहुल गांधी जी यहां से चुनाव लड़े थे। हिमाचल प्रदेश को किस वर्ष तक पहला ग्रीन राज्य बनाने का लक्ष्य रखा गया है? अच्छा एक एक कमेंट मुझे करो, ईमानदारी से बताओ, क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं ना?
क्वेश्चन से उम्मीद है ना कि हाँ सर ऐसे क्वेश्चंस एग्जामिनेशन पेपर में आएंगे। लला देखो हमारे हाथ में क्या है, मेहनत करना। क्वेश्चन आना ना आना, हम भगवान नहीं, आप भी भगवान नहीं, हम लोग सिर्फ मेहनत कर सकते हैं। सही कह रहे हैं ना? तो यार मेरे ना कंटेंट पे मुझे जरूर चेक किया करो, ठीक है ना। शकल पे मत चेक किया करो, कंटेंट पे। शकल तो भगवान जो बना दिए अब तो वो बना ही दिए। अभी हाल ही में कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार सर ये दिया जा रहा है ग्यारह बच्चों को। निम्न में से किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दो हज़ार सत्ताईस से सम्मानित किया जा रहा है? ठीक है ना, दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया जाएगा आपदा प्रबंधन पुरस्कार। बताओ तो सर आपदा प्रबंधन पुरस्कार सी ऑप्शन इन दोनों लोग को, ओडिशा राज्य के डिपार्टमेंट को, आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को और लुंगलेई फायर स्टेशन को, ठीक है, लुंगलेई। अगला, अभी हाल ही में नाटू नाटू गाने को ऑस्कर के लिए नॉमिनेट, देखो ये क्वेश्चन पुराना है, अब तो ये हटा दो, जीत गया लिख लो, अब तो यहां पे हम लोग लिख दें जीत गया। सर कहां का है? R R R, R R R का है, समझ रहे हो। अगला क्वेश्चन, अगला दुनिया की सब, अच्छा देखो एक बात, नाटू नाटू गाना ऑस्कर का ओरिजिनल बेस्ट सॉन्ग जीत गया। जितने लोग देख रहे हो सत्तर प्रतिशत लोग नहीं बता सकते कि इस गाने का संगीतकार कौन है और इस गाने के लिरिक्स को किसने लिखा है, बता सकते हो ईमानदारी से? आज का कमेंट बॉक्स दिल से इस चीज से भर देना कि इस नाटू नाटू गाने का लिखने वाला राइटर कौन, संगीतकार कौन, ठीक है ना। विनय तिवारी नहीं है, विनय तिवारी बिल्कुल नहीं है दुनिया की सबसे, अरे विनय तिवारी सर रीजनिंग वाले यहाँ पे आ गए तो ये कह रहे हम हैं हम हैं, तुम कैसे हो भैया?
नहीं सर, आप क्वेश्चन ऐसा पूछे, मैं आया तो मैंने कहा मैं नहीं लिखा था, क्योंकि आप डांस कर रहे हो। देखो ये डांस करने के मूड में है, अभी गाना चल जाए ना अभी, अच्छा सर एक बार करना तो स्टेप कर देना तो।
मैं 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 कब किया? वो म्यूजिक बजाइए तो जरा,
हाँ वही ना, आप डांस करने से आवाज नहीं आएंगे, हमें पता है।
ठीक है ना।
देखो बढ़िया, देखो ये current affairs की जो सर क्लास ले रहे हैं ना भाई साहब, ये आपके MTS के हर बच्चे के लिए, MTS और CHSL सबके लिए, हाँ पूरा।
MTS, CGL, IB एक साल का current affairs है सर।
और सबसे अच्छी चीज बताऊं, ये current affairs सर जिस टाइम लाए हैं ना, ये टाइम बहुत क्रूशल है आपके लिए। जितने भी हमारे MTS के बच्चे हैं उनको बेसिकली मैं बोलूं, अब आपके पेपर की डेट किसी भी दिन आ सकती है, किसी भी दिन आ सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल
और आप इस क्लास को मैं तो कहूंगा सर दो से तीन बार रिवाइज कर लेना, देख लेना तभी।
करेंगे सर, मैं इनको रिकॉर्डेड भी दूंगा, कल पीडीएफ भी दूंगा, मैं पीछे ही पड़ जाऊंगा ना इनके, कैसे नहीं पढ़ोगे, पढ़ोगे कैसे नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल जरूरी है, जरूरी है सर। ठीक है सर, बाकी आप ठीक है, Okay.
ठीक है sir, thank you sir, thank you. ICC की men's team of the year दो हज़ार बाईस में एकमात्र भारतीय कौन है? मतलब और भारतीय खराब खेलते हैं क्या? एकमात्र भारतीय हैं ऋषभ पंत, वो भी एक्सीडेंट करवा के बैठे हुए हैं, वो भी एक्सीडेंट करवा के बैठे हुए हैं। अगला, निम्न में से किसे ऑस्कर के लिए नॉमिनेटेड किया गया है? ऑल that breathes, ठीक है ना, ऑल that breathes, और उसके अलावा द एलिफेंट विस्पर। अब ये वाले नाम याद रखना, द एलिफेंट विस्पर, ये बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का भारत की तरफ से अवार्ड जीत गई है। नाटू नाटू गाना बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड जीत गया है। तो लोगों को दो चीजें याद रहेंगी कि भारत की तरफ से दो चीजें नॉमिनेटेड थी, द एलिफेंट विस्पर, और ये जबकि ऑल दैट ब्रीथ्स भी भारत की तरफ से नॉमिनेटेड थी। अलग की बात है कि शॉर्ट फिल्म में ये अवार्ड नहीं जीत पाई, लेकिन एग्जामिनर को भी पता है कि सबको ये दो चीज याद होगा क्योंकि ये दोनों अवार्ड जीत गया, ये वाला नहीं याद होगा वहां मात खा जाएगा। क्लियर है ना? आ, अगला, तो ये एक साल का current affairs चल रहा है लल्ला, और इसमें आप अब दिसंबर का पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है ना, अब दिसंबर का पढ़ने जा रहे हैं। एक रिक्वेस्ट करता हूं बहुत छोटा सा आपसे, जितने लोग मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं, ऊपर देखो एक पट्टी पे डाउनलोड ऐप का लिंक दिया हुआ है, आप अगर वो ऐप अभी मेरे कहने से डाउनलोड कर लो लल्ला, अभी तक 9000 बच्चों को फ्री बैच बांट चुका हूं। ये क्लास पेड क्लास भी चल रही है और मेरे पेड के बच्चे देख रहे हैं, वो लोग फ्री डाउनलोड ऐप करके मेरे पेड क्लास को एक्सेस ले लिए हैं। आप भी डाउनलोड कर लीजिए इसी लिंक से। जो लोग इस वीडियो को बाद में देखेंगे, लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में यही आशुतोष त्रिपाठी देखना, उस लिंक में लिखा हुआ है, डाउनलोड कर लेना। मैं आपको एक बैच दो हज़ार रुपए का अभी इसी लेक्चर के लास्ट में फ्री कर दूंगा। और जो मेरा वरदान बैच है जिसमें मैं पूरा जीएस पढ़ा रहा हूं, आज ही इसी लेक्चर के नाम पे मेरी जो उड़ीसा की छोटी बहन ने मुझे मैसेज किया कि सर मुझे बचा लीजिए इस मुद्दे से कि दस पंद्रह साल बड़े लड़के से शादी तय, मैं उसके लिए उस बैच को अभी ऐसी की तैसी कर दूंगा, ठीक है ना, बस मुझे पढ़ा लेने दो, ठीक है, मुझे पढ़ा लेने दो। तो डाउनलोड करके रखो लिंक, वो अभी नीली पट्टी है, फिर वो हट जाएगी, हट जाएगी, उसके बाद मैं बैच का लिंक लगा दूंगा, एक कोड बताऊंगा, उस कोड से test series, e book, video course सब ले लेना। वो लिंक अभी डाउनलोड कर लो लल्ला, बीस पच्चीस एम बी लगेगा और मजा आ जाएगा तुम्हें। ये पेड क्लास चल रही है जिसे मैंने यूट्यूब पे डाला हुआ है, समझ रहे हो ना। दिसंबर पढ़ाना शुरू करें, दिसंबर। अगला, अभी हाल ही में युद्धाभ्यास 2022 भारत और निम्न में से किस देश के बीच आयोजित किया गया है? ठीक है ना, भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया गया है? B option America, B option Bharat, युद्धाभ्यास भारत अमेरिका। अगला, मंकी पॉक्स, देखो अभी मंकी पॉक्स का नाम बदल दिया गया है, मंकी पॉक्स को अब कोई भी मंकी पॉक्स नहीं एम पॉक्स कहेगा, ठीक है ना, एम पॉक्स कहेगा। अगला, निम्न में से किसने विजय हजारे ट्रॉफी 2022 का खिताब जीता है? विजय हजारे ट्रॉफी 22 का खिताब सौराष्ट्र ने जीता है, दूसरी बार जीता है। तो यहां पे मैं लिख दे रहा हूं सेकेंड टाइम। किसको हरा करके जीता है? पश्चिम बंगाल को हरा करके जीता है। अगला क्वेश्चन, अभी हाल ही में चिपको आंदोलन पर आधारित किताब को कमला देवी चट्टोपाध्याय एनआईएफ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यह किसके द्वारा लिखा गया है? शेखर पाठक के द्वारा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन एनसीबीसी के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं? बताइएगा, एनसीबीसी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? D option Hansraj Gangaram Ahir. Important question बनेगा लल्ला, हंसराज गंगाराम अहिर। अगला, अभी हाल ही में भारतीय स्टार्टअप को अर्थशास्त्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखो भारतीय स्टार्टअप को अर्थ, यह स्टार्टअप किस क्षेत्र से संबंधित है? सच बताओ, क्वेश्चन पूछने का तरीका और क्वेश्चन और कंटेंट सही लग रहा है ना?
आने की संभावना है ना ऐसे क्वेश्चंस को। अब यार मेहनत करो ना, फिर देखा जाएगा नंबर मिलना ना मिलना यह तो किस्मत की बात है, लेकिन मेहनत करना तो अपने हाथ की बात है ना। करो मेहनत जम के। दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम निम्न में से किस स्थान पर लगाया गया है? दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम, भैया करीब करीब 400 के आसपास क्वेश्चन है, और इसकी पीडीएफ मैं आपको कल दूंगा सुबह 8 बजे की करंट अफेयर में। जो जो लोग आ जाएंगे उनको दे दूंगा। बाद में लोग तो कई लोग आरोप लगाएंगे ही, गुरुजी आप पढ़ाए पीडीएफ नहीं दिया, आज संडे है, कहां से मैं बुला लाऊं किसी को कि भैया पीडीएफ दे दो इनको, छुट्टी पे हैं यार सब लोग। शायद आप मेरी प्रॉब्लम समझ पा रहे होगे। 100 अरब डॉलर का प्रेषण प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? सर डी ऑप्शन भारत, ठीक है ना, डी ऑप्शन भारत। अगला question, Ayushman Bharat ID generation के लिए किसे प्रथम पुरस्कार दिया गया है? आईडी जनरेशन के लिए किसे प्रथम पुरस्कार दिया गया है? ए ऑप्शन जम्मू कश्मीर को। Next, pole vaulter Armand Duplantis, नाम देख लीजिए, नवदीप सर या विनय सर या कोई ऐसा हो, या मैं आप ही से कह दे रहा हूं, इसका आंसर तुम लोग करो जरा।
देखो तो सुनो, पेड़ वाले बच्चों को बोलो जैसे कभी फंस जाओ ना तो रिफ्रेश कर लिया करो, क्योंकि कभी कभी फंस जाओ बीच बीच में।
ठीक है, ठीक हम्म, तो इसका आंसर है बी, प्लीज आप मंगा लो, ठीक है ना,
तो मैं दे कितना एक दो।
एक एक एक, ठीक है, इसका आंसर है सी ऑप्शन, ठीक है ना, सी बी। अगला, अभी हाल ही में भारत और कजाकिस्तान के बीच में जितने मेरे पेड बैच के स्टूडेंट ऐप के माध्यम से मुझे देख रहे हैं, जिनको ये मैंने बैच ऐप में फ्री दे दिया है, उन स्टूडेंट के लिए एक सूचना, लल्ला अगर आपको कहीं भी हल्का सा लगे कि आवाज रुक रही कुछ हो रही तो एक बार रिफ्रेश कर लिया करो, ठीक है ना, एक बार रिफ्रेश कर लिया करो, फिर सब सही हो जाएगा। इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन छठवां। अभी हाल ही में तंदूर के लाल चने को जीआई टैग दिया गया है, यह किस राज्य से संबंधित है? और जितने मेरे दोस्त यूट्यूब पे मुझे देख रहे हैं वो ये देखें कि मेरे पेड क्लास की क्वालिटी ये होती है, ऐसे चलती है मेरी पेड क्लास, ऐसे पढ़ाता हूं मैं अपने पेड क्लास में, ठीक है ना, ऐसे पढ़ाता हूं अपने पेड क्लास में। इसका राइट आंसर है तेलंगाना। अगला, हाल ही में आयोजित 19वीं अंतर्राष्ट्रीय जूनियर साइंस ओलंपियाड में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? जूनियर साइंस ओलंपियाड में भारत को ए ऑप्शन पहला स्थान प्राप्त हुआ है, फर्स्ट पोजीशन पे है भारत। और ये सब क्वेश्चन दिल से बताओ, आत्मा पे हाथ रख के, अब आत्मा में ऐसे हाथ नहीं चला जाएगा, आत्मा पे हाथ रख के बताओ कि अंतरराष्ट्रीय जूनियर साइंस ओलंपियाड याद था? मिस्टेक करते ना, अब ये पढ़ लिए, नहीं होना चाहिए ना, इसीलिए रिवीजन क्लास होती है, इसीलिए दो दो तीन तीन घंटे आज पढ़ाना पड़ेगा। निम्न में से कौन सा देश सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की नीलामी करने वाला पहला देश बन गया है? भारत बना है। मेरे पीपीटी में क्वेश्चन है तो भारत टॉप पे होगा, समझ रहे हो, भारत टॉप पे होगा। अगला पीएम कौशल, ठीक है ना, पीएम कौशल काम कार्यक्रम का अभी हाल ही में मोस्ट इंपॉर्टेंट, जितने लोग CGL की तैयारी कर रहे हो, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ये जीडी Group D में पूछेगा, लेकिन आईबी में और CGL में ये क्वेश्चन पूछने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बनेगा ए। अब क्या पता एमटीएस में पूछ दे, अब कोई वो थोड़ी है कि गुरुजी आप तो कहते नहीं पूछे, वो अलग बात है। भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व निम्न में से किस स्थान पर स्थापित किया गया है? Dark sky reserve B option Ladakh में। अगला, महिला टेनिस संघ ने, देखो जीएस किसी को याद नहीं होता है, जितनी बार इसको पढ़ोगे सुनोगे बार बार दोहराओगे ऑप्शन आएगा सही कर ले जाओगे। तुम ये सोचो कि इतनी स्पीड में पढ़ के तुम्हें याद हो रहा है तो नहीं, लेकिन तुम्हारे दिमाग के किसी एक वैज्ञानिक कोने में, कॉर्नर, सॉफ्ट कॉर्नर में ये एंट्री करता जा रहा है। भरोसा रखना, आइंस्टीन से लेकर के न्यूटन तक ये लोग इसलिए महान नहीं पैदा हुए क्योंकि ये बचपन से महान थे। इन्होंने प्रैक्टिस किया, इन्होंने एक काम पे 20-20 बार गलती की, 100-100 बार शोध किया, तो वो आइंस्टीन और न्यूटन बना। तुम किसी से कम नहीं हो, ये बात याद रखना। बस तुम शोध नहीं कर रहे हो, प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, इतनी सी बात है। अच्छा, दिल पे हाथ रख लो, इसी क्वेश्चन को 20 बार पढ़ लोगे और कोई तुमसे पूछ के माई का लाल दिखा दे, तुम गलत कर दोगे? नहीं। हम लोग गलत कहां पे करते हैं सर? एक बार दो बार पढ़ लेंगे, सोचेंगे अरे पढ़े तो थे गुरुजी, आपका पढ़ाया हुआ ये हो गया वो हो गया। पढ़ के तो देखो लल्ला, किसी से कम नहीं है मेरा स्टूडेंट। मुझे भरोसा है भारत का एक एक बच्चा, एक एक स्टूडेंट, एक एक लड़की, एक एक लड़का अपने पे आ जाना तो औकात खड़ी कर दे किसी की भी। बस वो ठान नहीं पाता है बेचारा, थोड़ा इधर उधर में रह जाता है। जिस दिन तुम ठान लोगे ना, मां कसम मोहल्ले में तुम्हारे आगे कोई निकल करके दिखा दे, ऐसा तुमको लगता है कि कोई आगे निकल जाएगा? जिस दिन कोई लड़की ये ठान ले, किताब खोल के पढ़ूंगी, बेसिक से हाई पे जाऊंगी, या लड़का ठान ले, वो यूपीएससी को उखाड़ के फेंक देगा। हाँ, हम लोग में गलती कहाँ है? ठान नहीं पाते हैं। ठान लेते हैं तो चार दिन बाद रील देख लेते हैं। <laughs> हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, रील में समय चला जाता है, इंस्टाग्राम बर्बाद कर दे रहा है, फेसबुक अलग लंका लगाए रहा है। A option Argentina, A option Argentina. अगला, निम्न में से किसने मिसेज वर्ल्ड 2022 बनकर इतिहास रच दिया? कौन है भैया? अच्छा, मिसेज वर्ल्ड सरगम कौशल, देखो इनको, देखना आज गूगल करके। अभी हाल ही में जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? राज्य है सर ए ऑप्शन गोवा को पहला स्थान मिला है। अभी हाल ही में वडनगर इंपॉर्टेंट बनेगा, वडनगर को शहर यूनेस्को धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया है। यह किस राज्य में है sir? D option Gujarat, D option Gujarat. 150वां क्वेश्चन, भारत ने पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन गगनयान को कब लॉन्च किया है? गगनयान को कब लॉन्च किया है बताइएगा सर। भारत ने लॉन्च किया है बी ऑप्शन 2024 को। <clears throat> आपको पता है आप कितने लोग current affairs इस समय पढ़ रहे हो? मिनिमम इस समय 15,000 स्टूडेंट पढ़ रहे हैं। यूट्यूब वाले कहेंगे सर हम लोग तो 5,000 के आसपास हैं, क्योंकि 9 से 10,000 स्टूडेंट ऐप पे पढ़ रहे हैं।
नौ से दस हजार स्टूडेंट जिनको मैंने ये बैच फ्री में दिया वो ऐप पे पढ़ रहे हैं। मैंने एक बैच पूरा फ्री किया है, टेस्ट सीरीज ई बुक। अगर आप यूट्यूब स्टूडेंट्स को भी चाहिए तो मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, देखो आपके लिए भी आज मैंने लिंक लगवाई हुई है, उस लिंक पे क्लिक करके Ashutosh Tripathi के नाम से जो लिंक है उसको डाउनलोड कर लो, अड्डा का ऐप डाउनलोड हो जाएगा। वहां पे मैं आपको इसी लेक्चर के लास्ट में वो बैच फ्री कर दूंगा जो दो हजार रुपए का है, जीरो में हो जाएगा। और मेरा एक वरदान नाम का बैच आया हुआ है कंप्लीट जीएस का, ये बैच भी आज मैं अब क्या ही शब्द बोलूं, इतने में दे दूं, एक तो दो हजार का बैच फ्री करूंगा और इतने कम में दे दूंगा कि आप कहोगे वाह सर मजा आ गया, ठीक है ना, वाह सर मजा आ गया। अब आ जाओ एक सेकंड, एक बार लाइक तो कर दो यार मेरे यूट्यूब वाले दोस्तों, तुम लोग एग्जैक्ट पांच हजार भी नहीं पहुंचाए हो, करीब करीब देखो अड़तालीस सौ उनचास सौ स्टूडेंट हो, एक बार पांच हजार कर दो यार, ठीक है ना। A option Karnataka. Paid batch वाले मेरे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर स्क्रीनशॉट कहां से लें, कोई जरूरत ही नहीं है, कल सुबह आठ बजे वाले यूट्यूब लेक्चर में आ जाना, पूरी पीडीएफ दे दूंगा, पूरी पीडीएफ दे दूंगा, स्क्रीनशॉट की जरूरत है नहीं। फिर जब पीडीएफ आ जाए उसका प्रिंट आउट निकलवा करके पेन से टिक मार लेना कि ये ये वाले जरूरी हैं, क्या जरूरत है स्क्रीनशॉट के पीछे जाओगे। निम्न में से किस स्थान पर चिल्लई कला की शुरुआत की गई? चिल्लई कला की शुरुआत की गई बी ऑप्शन कश्मीर। अगला, निम्न में से किसे दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? बताइएगा सर। दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र का बी ऑप्शन हेमंत गुप्ता को अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए निम्न में से किसे rising star of the year पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? Rising star of the year के लिए नामित किया गया है बी ऑप्शन अंतिम पंघाल को। अब देखो पुराने क्वेश्चन आते जाएंगे, अब ये तीन महीने पुराने क्वेश्चन है दिसंबर के, अब कौन सा महीना आ जाएगा? नवंबर दो हज़ार बाईस। अब नवंबर दो हज़ार बाईस के क्वेश्चन आएंगे, पूरा साल पढ़ा के छोड़ूंगा लल्ला, पूरा साल पढ़ा के। अगला जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, ठीक है ना, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता में अब ये क्वेश्चन करो, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के लिए भारत को चुना गया है, इसकी आयोजन की थीम क्या है? मुझे ना न जाने क्यों लगता है कि यही क्वेश्चन आएगा पेपर में, और जिस दिन आ गया मैं कहूंगा देखो एक साल वाले current affairs में एक सौ पचपनवें क्वेश्चन पे ये पढ़ा रहा था ना, आज तुम्हारे पेपर में आ गया ना। आईबी के मेरे दोस्तों थीम याद करके जाना, C H S L, M T S, C G L theme याद कर लो। ए ऑप्शन, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, एक बच्चा एक पत्नी एक पापा एक मम्मी एक गर्लफ्रेंड, एक गर्लफ्रेंड नहीं, अच्छा एक बॉयफ्रेंड, एक बॉयफ्रेंड नहीं, चलो पांच गर्लफ्रेंड पांच बॉयफ्रेंड। अगला क्वेश्चन, भारत के बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष, अरे शाहजहां अकबर लोग दस दस शादी कर लिए हैं, तो फिर क्या ही मतलब है। भारत के बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has appointed as the chairman of the twenty second law commission of India, and that the good answer is, good क्या, राइट आंसर is Rituraj Awasthi. आपने जो ये किया इसके लिए मैं आपको जल्द ही नोबेल दूंगा, बस मुझे लेक्चर से निकलने दीजिए, ठीक है।
निम्न में से किस शहर में मैंने अपने एक मित्र से एक गिलास पानी मंगाया था, वो ला करके दिए, और उन्हें उम्मीद भी नहीं होगा मैं जब लेक्चर से निकलूंगा तो मैं उनको एक पिज्जा एक कोल्ड ड्रिंक उनको गिफ्ट करूंगा कि भाई तुमने उस समय जब मेरे मुंह में एकदम सूख रहा है मेरा मुंह, मैं यहाँ से हिल नहीं सकता, तो इसके लिए मैं अब वो आज देखना उनको एक गिलास पानी की कीमत मैं दूंगा, एक पिज्जा एक कोल्ड ड्रिंक, बस बाहर तो निकलने दो। सी ऑप्शन उज्जैन, ठीक है। करना चाहिए यार, दोस्तों को कभी-कभी सरप्राइज गिफ्ट देना चाहिए, इससे उनको मतलब खुशी मिलती है कि यस मैं हूं, सही कह रहा हूं कि नहीं। कभी-कभी अपने दोस्तों को बेवजह दस रुपए की डेयरी मिल्क ही दो, लेकिन दे के देखो बहुत खुशी मिलती है, ठीक है ना। एक दिन बेवजह दस रुपए की डेयरी मिल्क दे के देखो, बहुत खुशी मिलती है। बेवजह किसी को रोक करके खाना खिला करके देखो जो जरूरतमंद हो, ये नहीं कि वो कोट टाई पहन के चल आओ तुमको खाना मारेगा भागी जाओगे, <laughs> समझ रहे हो ना। तो 2023 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? मेजबानी, लेकिन मेरे जैसा रहेगा, कोट वोट भी पहना रहेगा ना, बुला लोगे आओ तुमको खाना खिला दे, भैया खिला दो यार, रूम पे अकेले रहते हैं, आज चावल सब्जी दाल नहीं बनाएंगे, <laughs> समझ रहे हो ना, बस खा लेंगे तुरंत। अभी आज तुम लोग की एक बजे क्लास थी, तो आज तो संडे के मारे हम दस बजे सो के उठे, फिर सोचे क्या करें, थोड़ा देर कंटेंट को देखे कि क्या पढ़ाना है, जल्दी जल्दी सोचे आज चावल दाल बनाएंगे और घी अचार लेके बढ़िया से खा लेंगे। बहुत तेजी से चावल सब्जी बनाएं, झट से कुकर में एक जगह चावल रख दे, रोटी बनाने आती नहीं है, फिर चावल सब्जी जल्दी जल्दी, मैं बाहर का नहीं खाता हूँ, जल्दी जल्दी चावल सब्जी बनाए, देख रहे थे बारह तीस हो गया, बारह पैंतीस हो गया, उड़ाए पड़े थे। उसके बाद फिर वो छाछ वाछ पी के निकल लिए, समझ रहे हो। मैं खाना बना लेता हूँ, मतलब बीस मिनट में एक साइड सब्जी एक साइड चावल या चावल दाल मैं झट से बनाता हूँ। खाना मैं बहुत तगड़े से बनाता हूँ। किसी दिन तुम लोग दिल्ली आना तो मैं इनवाइट करता हूँ तुम लोगों की अड्डा के ऑफिस आना। अभी नहीं कि पचास लोग आना हमको हलवाई बना देना, एक दो लोग आना, हमसे कहना गुरुजी चलिए अपने रूम पे खाना बना खिले, कसम से तुमको मजा आ जाएगा। अच्छा रूम वूम लेके रखा हुआ हूँ, बढ़िया खाना खिलाऊंगा और आनंद भी। लेकिन ये सिलेक्शन के बाद, पहले ही मत आना, सिलेक्शन लेके आओ, कसम से तुमको खाना बना खिलाऊंगा और अच्छा बनाता हूँ, ठीक है ना, ये तुम याद रखना। सी आरफा खान शेरवानी, अच्छा खाना बना दूंगा। अगला क्वेश्चन, विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप ले मुक्का दे मुक्का कहाँ आयोजित की गई? सर इस बार मुक्केबाजी हुई है भारत, हाँ, भारत में तो घूसेबाजी मुक्केबाजी धड़ाधड़ होती है, याद कर लेना, ठीक है ना, मुक्केबाजी भारत में होती है। अगला, जीवन एक हो है, <laughs> जैसे ही ये बात कहो ना सब कहते गुरुजी शादी कर लो। अटल बिहारी वाजपेयी जी की एक लाइन तुम लोग को बता देता हूं। एक बार पत्रकारों ने उनसे पूछा कि वाजपेयी जी कि आप विवाह क्यों नहीं कर लिए, विवाह कर लेते तो काफी सुविधाएं हो जाती। वाजपेयी जी ने कहा ये कौन सी जरूरी, ये अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात है, ये कौन सी जरूरी है कि मुझे अगर दूध पीना है बाय the way मान लीजिए तो मुझे गाय पालना होगा, नहीं मैं दूसरे से खरीद करके पी लूंगा कि भैया एक लीटर दूध दे दिया करो। ये कौन सी जरूरी बात है कि मुझे अगर भगवान को माला चढ़ाना है तो मुझे पेड़ लगाना होगा, नहीं मैं जाकर के एक माली से दस रुपए का माला खरीदूंगा, लाके भगवान को चढ़ा के जय श्री राम। तो वाजपेयी जी के आदर्शों पे हम लोग चले हुए हैं ना, रुके रहिए आप। अगले पॉइंट पे आइए, C option Faridabad, C option Faridabad, ठीक है ना। अगला, दुनिया अब खाना बनाने के लिए गुरुजी शादी कर लो, अरे इतने रेस्टोरेंट हैं, ढाबा हैं, सब हैं, आपके भगवान ने दो दो हाथ दिया, गैस दिया, कुकर दिया, कढ़ाई दिया, कलछुल दिया, अभी आपको <laughs> दुनिया का सबसे ऊंचाई पर मतदान केंद्र किस राज्य में होगा बताइए? दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित मतदान केंद्र किस राज्य में होगा? Sir B option Bharat. Bharat खूब ऊंची चीजें बना बना के रख रहा है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से अब चलो सीरियस हो जाओ, सीरियस हो जाओ, हंसी मजाक हो गया लल्ला, ठीक है ना। निम्न में से किस राज्य सरकार ने कावेरी दक्षिणी, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। अच्छा ऐसे क्वेश्चंस लंबे होते हैं मतलब, लेकिन होते एग्जाम में, ठीक है ना। तो अभ्यारण्य को राज्य के सत्रहवें वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है। सर ये ऑप्शन तमिलनाडु ने किया है, ठीक है ना। आपसे पूछ देगा कावेरी वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये कहां पड़ता है, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है पेपर में। निम्न में से किस राज्य ने 10 नवंबर 2022 को बाजरा दिवस, अब देखो international year of millets Bharat ने कहा, यूनाइटेड नेशन ने मनाया, अब किस राज्य ने किया तो उड़ीसा ने। भारत इसके प्रोडक्शन में नंबर वन है मिलेट्स के प्रोडक्शन में। अगला, अभी हाल ही में किसे बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अभी आपने देखा कि व्यास सम्मान भी दिया गया है। व्यास सम्मान डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को पागलखाना के लिए और डॉक्टर माधव हाडे को, हाडा जी को बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार। अभी हाल ही में नताशा पीरक मूसर को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? पहली महिला राष्ट्रपति सी ऑप्शन स्लोवेनिया की। अगला, निम्न में से किस शहर से विश्व का सबसे लंबा river cruise? Sir Banaras, Kashi, आपके घर, I am छोरा गंगा किनारे वाला, मैं खुद बनारस का लड़का हूं, घाट वोट पे ऐसे करके मस्त बैठा रहता हूं, और दुबे वो वाला हिसाब किताब है हमारा, <laughs> समझ रहे हो ना। गंगा विलास उसका नाम है, गंगा विलास। अगला, निम्न में से किस राज्य में सातवां आमूर फाल्कन फेस्टिवल मनाया गया है? सातवां आमूर फाल्कन फेस्टिवल ये मनाया गया है मणिपुर में। नेक्स्ट, वांगला महोत्सव निम्न में से किस राज्य में मनाया जाता है? वांगला महोत्सव, वांगला महोत्सव मनाया जा रहा है आपके डी ऑप्शन मेघालय में, वांगला महोत्सव मेघालय में। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश ने पहली बार बिली जीन किंग का खिताब जीता है? पहली बार बिली जीन किंग। अच्छा क्वेश्चंस अच्छे हैं ना लल्ला, सच सच बताओ, जितने लोग मेरे दोस्त भाई बहन बैठे हुए हो, दोस्त भी मेरे इसमें बहुत सारे लोग हैं, मैं तो दोस्त ज्यादा लोग को मानता हूं, तुम लोग मेरे दोस्त ही हो ये जान लो, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा? D option Switzerland. Question सही सही सेलेक्ट किया हूं ना, क्योंकि तुम लोग का सलाह मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल पढ़ना तुमको है, पढ़ाना हमको है, तो मैं सलाह दुनिया से क्यों लूं, दूसरे की वीडियो क्यों देखूं कि ये क्या पढ़ा रहा है वो क्या कर रहा है। अरे सीधे तुमसे पूछ लूं ना कि लल्ला क्वेश्चन का लेवल ठीक है ना, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं ना। आप कह दोगे नहीं गुरुजी दूसरे बदल दो, बदल दूंगा। सही तरीका यह है कि नहीं, बस पिछले 20 साल का पेपर देखो और आपसे बात कर लो, क्लियर रहता है मुद्दा। डी ऑप्शन, और थोड़ा बहुत अपना दिमाग लगा लो, कोई जरूरत ही नहीं है किसी से कुछ पूछने की। डॉक्टर सी वी आनंद बोस, भैया ये अभी पश्चिम बंगाल के राज्यपाल बने और इनके बनने के दो महीने बाद तो 10-11 राज्य के राज्यपाल चेंज हो गए हैं। नेक्स्ट, अभी हाल ही में किस राज्य में डोनी पोलो, डोनी पोलो, डोनी पोलो का उद्घाटन हुआ है? अरुणाचल प्रदेश में। और मोपा, मोपा का उद्घाटन कहाँ हुआ? ये भी एयरपोर्ट है गोवा में, ये भी एयरपोर्ट है गोवा में, ठीक है ना। अगला, भारत का पहला हाथी मृत्यु ऑडिट। अब देखो पर्यावरण इन्वायरमेंट से रिलेटेड चीजें हो गई, जीव जंतु से, ऐसे क्वेश्चंस पेपर में ज्यादा रहते हैं, कॉमन सेंस हम लोग हमेशा लगाओ, ठीक है ना। किस राज्य ने पेश किया है? तो सर हाथी कहां मिलेंगी? तमिलनाडु में। पंजाब यूपी की अपेक्षा झारखंड, ये दोनों ऑप्शन ज्यादा सही हो सकते, इन दोनों को तो सोचना ही नहीं चाहिए था, सही कह रहे कि नहीं। अगला, नसीम अल बहर नामक द्विपक्षीय अभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जा रहा है? यार पैर की नस खींचने लगी एक्चुअली ना, जल्दी जल्दी थोड़ा सा खा के चला, और अब बहुत मजबूत इंसान तो हूं नहीं, दिखता ही होगा कुपोषित सा पतला दुबला सा इंसान हूं, तो नहीं, जैसे ये पैर की ये वाला पोर्शन यार, ये वाला पोर्शन खींच रहा है, अब पीछे पीछे दर्द होने लगा खड़े खड़े। निम्न में से कौन, जैसे नहीं हम लोग कभी कभी क्रिकेट खेल लें या सीढ़ी चढ़ जाए उतर जाए तो वो नहीं पैर ऐसे खींचने लगता है। कराटे वन सीरीज में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं, पहले भारतीय बन गए हैं प्रणय जी, ठीक है ना, पहले भारतीय बन गए हैं प्रणय जी। अगला, अभी हाल ही में किसे प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? प्रतिष्ठित कलाम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है सर, किया गया है ए ऑप्शन रवि कुमार सागर को, रवि कुमार सागर को। अगला, तो ये हम लोग का एक साल, अच्छा जब जब अब देखो अक्टूबर पढ़ाने जा रहा हूं, ठीक है ना, अब एक साल के current affairs का अक्टूबर महीने के बेस्ट क्वेश्चन पढ़ाने जा रहा हूं। मैंने ऐसा बीच बीच में इसलिए लगवाया कि तुम लोग को महीने वाइज, जब ये कल सुबह आठ बजे मैं पीडीएफ दूं तो वहां पे महीने वाइज इसको। अच्छा एक चीज और याद रखना, अभी लेक्चर के लास्ट में मैं अपने आ, वरदान बैच को, जो मेरा वरदान बैच आ, पूरे जीएस का मेरा जो बैच है जिसमें मैंने तीन चार लेक्चर लिए हैं, उसका रिकॉर्डेड वीडियो तो आप लोग को मिल जाएगा। इस बैच को अभी कुछ खास इस बैच के साथ करने वाला हूं, आप सबको देने वाला हूं। साथ ही साथ एक दो हजार रुपए का और बैच है, इस बैच का तो रेट कम कर दूंगा क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें टेस्ट सीरीज है, वीडियो कोर्स हैं, ई बुक्स हैं, इसको अभी फ्री कर दूंगा। तो मेरे जो जो दोस्त अड्डा का ऐप नहीं रखे हैं यूट्यूब पे, प्लीज वो अड्डा के ऐप को रख लें। आ, वो देखो नीले रंग की लिंक लगी हुई है, लिंक से डाउनलोड कर लो, क्योंकि जब मैं ये बैच फ्री करूंगा तो आपको वो अड्डा के ऐप पे मिलेगी। और आप लोग मुझे यूट्यूब पे देख रहे हो ना, लेकिन सच ये है कि ये मेरी पेड क्लास चल रही है जो मेरे पेड के स्टूडेंट्स भी देख रहे हैं, जिनको मैंने नौ हज़ार स्टूडेंट को पिछले दो दिन में फ्री में ये बैच दिया हूं। तो आप भी ले लीजिए, उसमें तुमको C H S L, M T S, C G L, I B सबके टेस्ट सीरीज मिल जाएंगे, सबके ई बुक्स मिल जाएंगे, और क्या बोलते हैं स्टैटिक जीके वगैरह का पूरा वीडियो कोर्स रिकॉर्डेड बैच मिल जाएगा, मेरा ये करंट अफेयर का बैच मिल जाएगा। सिर्फ क्या करने से, एक देखो लिंक लगी है लल्ला, कुछ नहीं जाएगा, रोज डेढ़ जीबी एक जीबी खर्च हो रहा है, पंद्रह बीस एम बी पच्चीस एम बी का वो ऐप होगा, डाउनलोड कर लो, मैं लास्ट में कोड बता दूंगा, ठीक है ना। अब अगले क्वेश्चन पे जाएं, सब लोग डाउनलोड कर लो। वो देखो लिंक लगी है यूट्यूब वाले मेरे दोस्तों, आपके कमेंट बॉक्स में लगी है, ठीक है ना। आइए, अरे देखो पेड वाले बच्चे कह रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट, अरे यूट्यूब वालों का भी भला हो जाने दो, आप लोग भी वहीं से आए हो इस बैच को फ्री में लेकर के, उन बेचारों का भी, मेरे दोस्त भाई बहन का भी होने दो, उनको भी तो बैच दे दूं, जब फ्री है तो सब क्यों नहीं, ठीक है ना। अक्टूबर 2022, अक्टूबर अगला, निम्न में से किसके द्वारा राज्य की पहली महिला पीएससी बटालियन का उद्घाटन किया गया है? राज्य की पहली महिला पीएससी बटालियन का उद्घाटन किया गया है सर, ये आपके डी ऑप्शन उत्तर प्रदेश। अभी हाल ही में किस राज्य को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 से उत्तर प्रदेश। दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र कहां शुरू किया गया है? दुनिया का सबसे बड़ा सर, दुनिया का सबसे बड़ा राजस्थान में, दुनिया हाँ राजस्थान में। पुल्लमपुर्रा देश का पहला पूर्ण डिजिटल साक्षरता वाला ग्राम पंचायत बन गया है। अब उधर याद रखो, सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत का अवार्ड किस जिला ने जीता है भारत में? कोल्लम, केरल का। लेकिन पुल्लमपुरा पूर्ण डिजिटल साक्षरता वाला राज्य बना है, वो कहां का है सर? वो भी केरल का है। तो पंचायती राज से रिलेटेड जो दोनों अवार्ड हैं वो केरल के एक कोल्लम जिले के पास है और एक आपके पुल्लमपुरा जिले के पास है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसके द्वारा Modi at the rate twenty dreams meet delivery नामक पुस्तक को लॉन्च किया गया है? सर इसका राइट आंसर है एस जयशंकर। हाल ही में माहमुलूह मावमलूह गुफा को यूनेस्को के दुनिया के हंड्रेड आईयूजीएस भूवैज्ञानिक स्थलों में से, कितने लोग तो इसको पढ़ेंगे नहीं, हटाओ यार, क्या है तुमको इतना सा नहीं याद रहेगा मावलूह गुफा कहां पे है? मावलूह गुफा सर मेघालय में, बस।
म से मेघालय, म से मावलू, खत्म। इतना याद कर लो, बात खत्म कर दो, किनारे करो चीजों को। अगला, राष्ट्रीय खेल 2022 में मलखंब को पहली बार शामिल किया गया है, यह प्रतियोगिता कहां आयोजित की गई है? मलखंब को शामिल किया गया है, यह प्रतियोगिता कहां आयोजित की गई है? यह प्रतियोगिता बी ऑप्शन गुजरात में आयोजित की गई है, बी ऑप्शन गुजरात। धर्म बदलने वाले लोगों को एससी का दर्जा देने के, जैसे मान लो तुम जनरल हो, अब तुम एससी धर्म स्वीकार कर ले, आरक्षण मिल जाए, ये वो कई खुराफात लोगों के दिमाग में चलते हैं ना, तो एससी का दर्जा देने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया है? सर आयोग का गठन किया गया है के जी बालकृष्णन की अध्यक्षता में। नेक्स्ट, मोढेरो को भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया है, यह किस राज्य में है? यह किस राज्य में है? सर ये है आपके गुजरात में, मोढेरो। मोढेरो और वडनगर ये दोनों चर्चा में हैं। निम्न में से किसे अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया है? क्यों? क्योंकि बाकी के तीन लोग उससे सम्मानित हैं। तो सर आप सी ऑप्शन को हटा दो, अभी इनको बिलात्स्की को जेल भी हुआ है, ये किस देश के हैं? बेलारूस के हैं, याद रखना। बेन एस बर्ना बर्नाक, डगलस डायमंड, फिलिप एच डेबिग, इन तीन लोगों को इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला। इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार सबसे लास्ट में जोड़ा गया है, ठीक है ना, याद रखिएगा। अगला, निम्न में से किस राज्य में भारत और फ्रांस के बीच गरुड़ नामक द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास का आयोजन हुआ है? बी ऑप्शन राजस्थान। गरुड़ नामक द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास राजस्थान। नेक्स्ट, निम्न में से किसके द्वारा एएफसी एशिया कप 2023 की मेजबानी की जाएगी? एएफसी एशिया कप 2023 की मेजबानी सर एएफसी एशिया कप 2023 कतर। अच्छा आजकल कतर कुछ ज्यादा आयोजन नहीं करने लगा है, जब से फीफा उफा सफल करवा दिया है, मार धड़ाधड़ आयोजन आयोजन। निम्न में से किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ अंतरराष्ट्रीय फिल्म के लिए सैटर्न अवार्ड जीता है? सर आर आर आर। अब देखो गोल्डन ग्लोब तुमको अवार्ड याद रहेगा, क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड याद रहेगा, यही जीता है। ऑस्कर भी यही जीता है और सैटर्न अवार्ड भी यही जीता है। चार ठो अवार्ड इसी के नाम पे है। अगला, बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन सर फीजी में हुआ है, कहाँ है ऑप्शन? हम तो देखो आधा को, अच्छा लेकिन कभी भी मेरी तरह गलती मत करना कि आधा पढ़ के आंसर कर दो, क्या पता कुछ और पूछा हो गड़बड़ है। कभी कभी ओवर कॉन्फिडेंस नुकसान दे देता है, ठीक है ना। तो मैं तो खुद माफी मांग लूंगा आपसे और पूरा क्वेश्चन पढ़ा करो। हालांकि ये तो सही हो गया बाई the way. अभी हाल ही में किस देश ने अपना पहला स्वदेशी ओवर हासर मैग्नोमीटर विकसित किया है? ए ऑप्शन भारत ने विकसित किया है। नेक्स्ट, 27 अक्टूबर 2022 को निम्न में से किस पूर्व राष्ट्रपति की जयंती मनाई गई है? किस पूर्व राष्ट्रपति की मनाई गई है? के आर नारायणन की मनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस राज्य में भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास नामक अभ्यास आयोजित किया जाएगा? सर बी ऑप्शन उत्तराखंड में। भारत ने यूक्रेन से अपने नागरिकों को वापस लाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? सर भारत और यूक्रेन ऑपरेशन गंगा, लेकिन याद रखना ऑपरेशन दोस्त, ठीक है ना। अभी ऑपरेशन दोस्त भारत ने क्यों चलाया था? तो सर ऑपरेशन दोस्त भारत ने चलाया था सीरिया और तुर्की में जो भूकंप वगैरह आया था उसके लिए भारत ने ऑपरेशन दोस्त चलाया था। नेक्स्ट, अभी हाल ही में तुरंगिया महोत्सव 2022 किस राज्य में आयोजित किया गया है? तुरंगिया महोत्सव 2022 अरुणाचल प्रदेश। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क बनेगा?
भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क, तो भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क मध्य प्रदेश में बन रहा है। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति के रूप में कौन नियुक्त हुई हैं? सर धुलु श्री शांति श्री धुलु पंडित, ठीक है ना, प्रोफेसर शांति श्री धुलुपुडी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस स्थान पर मातुआ धर्म महासम्मेलन, भैया मोदी जी इसमें बोले हैं कि सब लोग जाके मेले में भाग लीजिए, और अगर किसी मेले के लिए प्रधानमंत्री बोलता है तो वो क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। सी ऑप्शन पश्चिम बंगाल। बालिकतन 2022 नामक सैन्य अभ्यास कहां आयोजित किया जाएगा? बालिकतन, बालिकतन ये अभ्यास आयोजित किया जाएगा फिलीपींस में। कहां आयोजित किया जाएगा? फिलीपींस में आयोजित किया जाएगा, ठीक है ना, ये अभ्यास फिलीपींस में आयोजित किया जाएगा। सच बोलूं, एक लंबी सांस ले लूं, 200 क्वेश्चन हो गए, ठीक है ना, 200 क्वेश्चन। एक बार यार सब लोग लाइक कर दो। और फिर वही छोटी इंफॉर्मेशन कि आज इसी लेक्चर के लास्ट में एक 2000 रुपए का बैच फ्री करने वाला हूं। साथ ही साथ मेरा जो जीएस का वरदान बैच है आज वो, मतलब यूं कह लो मेरी एक छोटी बहन जो उड़ीसा की है, जिसकी बातों से मुझे यूं कह लो शायद मानवता या जो कुछ भी कह लो, भाई बहन प्रेम जो कुछ भी जगह, और जिसको मैं जानता भी नहीं पहचानता भी नहीं, आज वरदान बैच उस लड़की के लिए मैं आज सभी भारत के गर्ल्स और बॉयज़ को उस रेट पे ले जाके दे दूंगा कि शायद वो अपने पॉकेट से निकालें और कहें सर गुरुजी ये ले लो जो खर्च है आपका, बाकी हम लोग को सिलेक्शन करवा दो, ठीक है ना, ये है। चलिए तो आ, आ जाए आप, आगे बढ़ें, लाइक हो गया। चलिए तो ऐप जरूर डाउनलोड कर लो, वो लिंक में दिया हुआ है, वो लिंक में दिया हुआ है, क्योंकि जैसे ही मैं बैच को फ्री करूंगा, दो दिन से 9000 लड़कों को फ्री दे चुका हूं अपने बिहाफ पे, 9000 स्टूडेंट, और वो 9 के 9000 स्टूडेंट मेरे से पेड में इस समय पढ़ रहे हैं। एक साइड मैं यूट्यूब के कमेंट देख रहा हूं, एक साइड अपने पेड बैच के स्टूडेंट्स का कमेंट देख रहा हूं, समझ रहे हो ना। तो ये चीज है, ठीक है ना। चलो अगला, निम्नलिखित में से कौन सा देश जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला पहला देश बना है? जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला पहला देश बी ऑप्शन इक्वाडोर बना है। नेक्स्ट, हाल ही में रोंगाली बिहू, बिहू तो भैया पूछता ही पूछता है, बिहू, मोहिनी अट्टम, यक्षगान, यही चार ठो नृत्य है, दिन भर घूम करके पूछते यही हैं असम। आ, अब अगला आ जाते हैं सितंबर महीने पे, ठीक है ना। अब हम लोग कहाँ आ गए लल्ला, सितंबर महीने पे, ठीक है। अभी हम लोग मार्च चल रहे हैं, मार्च हो गया, मार्च हो गया, फरवरी हो गया, जनवरी हो गया, और दिसंबर हो गया, नवंबर हो गया, अक्टूबर हो गया, छह महीने का हम लोग पढ़ चुके हैं। अब छह महीने के और बच्चे हैं, ठीक है। स्टार्ट करें एक बार यार, सब लोग लाइक शेयर जरूर कर देना, ठीक है ना। ऐप डाउनलोड कर लो, सबसे इंपॉर्टेंट है। बाकी मैं बताता हूं कि इस लेक्चर के लास्ट में मैं क्या आपको देने वाला हूं। और एक बात याद रखना, इसकी पीडीएफ कल सुबह के आठ बजे के करंट अफेयर के क्लास में मिलेगी, अभी पीडीएफ नहीं मिल पाएगी, ठीक है ना।
और पेड बैच के स्टूडेंट्स बीच बीच में अपने सिस्टम को रिफ्रेश करते रहा करो। कभी तुमको ऐसा लगे आवाज अटक गई कुछ, तो ऐसा तो वैसे आप नहीं रहा है आपका कमेंट, लेकिन फिर भी बीच बीच में रिफ्रेश करते रहा करो। अभी हाल ही में दिविता राय ने मिस दीवा यूनिवर्स 2022 का खिताब जीता है, वे किस राज्य से संबंधित हैं? सर ये संबंधित हैं बी ऑप्शन कर्नाटक से, बी ऑप्शन कर्नाटक। अभी हाल ही में आयोजित सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुना गया है? सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रणवीर सिंह को चुना गया है? अभी हाल ही में किस राज्य में नुआखई पर्व मनाया गया है? नुआखई लल्ला बी ऑप्शन उड़ीसा में। सारेक्स 2022 नामक अभ्यास का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर किया गया है? सारेक्स 2022 बताइएगा। सारेक्स 2022 का आयोजन सी ऑप्शन तमिलनाडु। इस वर्ष रमन मैग्सेसे पुरस्कार से कितने व्यक्तियों को सम्मानित किया जाएगा? रमन मैग्सेसे पुरस्कार, सर रमन मैग्सेसे पुरस्कार सी ऑप्शन चार लोगों को इस बार का दिया जा रहा है। अब चारों के नाम नहीं पूछे क्योंकि अब वो लंबा हो जाता, तो एग्जामिनर भी आपसे नहीं पूछेगा, वो चार बस ये देगा। निम्न में से किस स्थान पर भारत का पहला नाइट स्काई अभ्यारण्य स्थापित किया जा रहा है? भारत का पहला तो नाइट अब, अब भाई आपके बी ऑप्शन लद्दाख में किया जा रहा है। अच्छा एक बात बताओ मेरे यूट्यूब वाले स्टूडेंट्स और सब लोग, पेड बैच की वीडियो क्वालिटी खास करके यूट्यूब वाले बतावें कैसी लग रही है? पेड बैच की वीडियो क्वालिटी मेरे यूट्यूब के स्टूडेंट्स को और मेरे जो पेड ले रहे हैं आपको कैसी लग रही है वीडियो क्वालिटी? सच सच बताओ, क्योंकि मैं ना ये नौ दस हजार बच्चों को इसीलिए फ्री किया कि एक बार वो जाने तो कि आशुतोष सर पेड क्लास में, अब ये तो मान लो एमसीक्यू की क्लास है, नहीं तो मैं पेड बैच में सिर्फ कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूं, सिर्फ थियरी पढ़ाता हूं और वो मेरा एक एक बच्चा जानता है। मैं पेड बैच में कभी भी एमसीक्यू नहीं पढ़ाता हूं, इतिहास भी पढ़ाता हूं तो थियरी कॉन्सेप्ट। अब वो तो आज एक साल का current affairs है तो आप समझ ही रहे होगे, समझ रहे हो ना, बढ़िया लग रहा है ना, बस यार यही चाहिए, बढ़िया होना चाहिए, बढ़िया होना चाहिए। अगला, निम्न में से किसे अभी हाल ही में एमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? एमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, एमी पुरस्कार से B option Barack Obama, Barack Obama. अगला, भारत का पहला तरल प्राकृतिक गैस ईंधन वाला ग्रीन ट्रक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कहां लगाया जा रहा है बताओ? तो green truck manufacturing plant Pune में। नेक्स्ट, दिल्ली में स्थित प्रसिद्ध राजपथ का नाम बदल गया है, ठीक है ना, राजपथ का नाम बदल गया है, ए ऑप्शन कर्तव्य पथ। अब कुछ लोग कह रहे हैं हम शाम सात बजे वाली वाईटी की क्लास लोगे, थक गया हूं यार, शाम को वो साढ़े छह बजे निर्णय ले लूंगा, ठीक है ना, अभी थकान हो रही है। घर बैठे जमीन का नक्शा उपलब्ध कराने वाला राज्य कौन है? सर घर बैठे जमीन का नक्शा बिहार उपलब्ध करा रहा है। निम्न में से किस भारतीय राज्य को संस्कृति के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? सर्वश्रेष्ठ गंतव्य पुरस्कार से पश्चिम बंगाल को सम्मानित किया जाएगा, पश्चिम बंगाल को। अगला, अभी हाल ही में एलिजाबेथ द्वितीय का निधन हो गया, वे किस देश से संबंधित हैं?
एलिजाबेथ द्वितीय का निधन हो गया, वे किस देश से संबंधित हैं? सर सी ऑप्शन इंग्लैंड से संबंधित हैं, इंग्लैंड से। अगला, निम्न में से कौन सा राज्य हॉकी विश्व कप, अरे ये तो हो चुका, अच्छा इसको जीता कौन इस बार का? जर्मनी की, बेल्जियम की, नीदरलैंड की, कोई और बताओ इसको जीता कौन? ये आयोजन हो चुका है, वो तो उड़ीसा में हुआ था, याद नहीं है, भारत पहले ही बाहर हो गया था। हाँ जर्मनी, बिल्कुल, अट पागल, जर्मनी, ठीक है ना, जर्मनी। नीदरलैंड सबसे बड़े गोल से जीता है, लेकिन ओवरऑल जीता है जर्मनी, बेल्जियम को हराया था जर्मनी ने, ठीक है ना, ओवरऑल जर्मनी ने जीता है। अगला, संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? सर संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास सूचकांक में भारत को एक सौ बत्तीस, ये खूब पूछता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये क्वेश्चन लल्ला पूछता है, ठीक है। अगला, निम्न में से किसने भारत का पहला राष्ट्रीय electric platform e fast India launch किया है? बताइएगा, ई फास्ट इंडिया लॉन्च किया है सर, ई फास्ट इंडिया नीति आयोग ने लॉन्च किया है। अब ये भारत का पहला इलेक्ट्रिक फ्रेट प्लेटफॉर्म है। निम्न में से किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा रबर डैम बनाया गया है? भारत का सबसे बड़ा रबर डैम, भारत का सबसे बड़ा rubber dam C option Bihar में बना है। अगला, निम्न में से कौन फार्मूला टू रेस जीतने वाले प्रथम भारतीय बन गए हैं? इससे पहले कोई भी फार्मूला टू रेस नहीं जीता है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा ना सर। इसका राइट आंसर है सी ऑप्शन, जहान दारू वाला है, दारू वाला समझ लो भैया, रेस तो जीत गए दारू वाला, ठीक है। अगला, अगला क्वेश्चन, ठीक है ना। अगला, निम्न में से किसे आधारिक रूप से ब्रिटेन के नए सम्राट के रूप में नियुक्त किया गया है? ब्रिटेन के नए सम्राट के रूप में ए ऑप्शन किंग चार्ल्स तृतीय, किंग चार्ल्स तृतीय। निम्न में से कौन राज्य भारत में सतत तटीय प्रबंधन पर पहले राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी करेंगे? ठीक है ना, सतत तटीय प्रबंधन पर पहले की मेजबानी करेंगे सर, वो मेजबानी करने वाला है उड़ीसा। निम्न में से कौन सा राज्य पहली बार रणजी मैचों की मेजबानी करेगा? सर 2022 का रणजी कौन जीता था? मध्य प्रदेश, 23 का सौराष्ट्र। अब इसका राइट आंसर क्या है? डी ऑप्शन, सिक्किम मेजबानी कर रहा है। मिर्च महोत्सव, मिर्च महोत्सव 2022 का आयोजन कहां किया जा रहा है? ए ऑप्शन नागालैंड। मिर्च महोत्सव ए ऑप्शन नागालैंड। अगला, अभी हाल ही में किस स्थान पर भारतीय सेना के लॉजिस्टिक सम्मेलन का पहला संस्करण आयोजित किया जा रहा है? लॉजिस्टिक सम्मेलन का पहला संस्करण सर ए ऑप्शन नई दिल्ली में। अगला, संजय गांधी बायोलॉजिकल पार्क को बड़ी चिड़ियाघरों की श्रेणी में चौथा स्थान मिला है, यह किस राज्य में स्थित है? ठीक है ना, यह किस राज्य में स्थित है? सर ये स्थित है आपके सी ऑप्शन बिहार में, ठीक है, संजय गांधी। अगला, केंद्र सरकार ने अभी हाल ही में नारबी कुबर और करू विकरण समुदाय के अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया है। ये अनुसूचित, देखो SSC रेलवे के लिए ऐसे क्वेश्चंस बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं जो ट्राइब से रिलेटेड हैं, जनजातियों से रिलेटेड क्वेश्चन। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा सर? सी तमिलनाडु। अगला, निम्न में से किस राज्य में भारत का पहला वन विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा? भारत का पहला वन विश्वविद्यालय किस राज्य में? वन विश्वविद्यालय तेलंगाना में।
अगला, अभी हाल ही में डुरंड कप का खिताब किसने जीता है? अभी हाल ही में डुरंड कप का खिताब किसने जीता है? डी ऑप्शन बेंगलुरु ने, ठीक है ना, बेंगलुरु ने। तो ये आपका रहा, ठीक है। अब हम लोग शुरू करेंगे अगस्त महीना, और फिर से वही सूचना दे देता हूं लल्ला, जो मुझे यूट्यूब पे आप देख रहे हो, पिछले दो दिनों में नौ से दस हजार स्टूडेंट को एक दो हजार रुपए का बैच फ्री कर दिया हूं। उसी पेड बैच की ये क्लास चल रही है जो आप भी ले रहे हैं, यूट्यूब पे भी उसको ला दिया एक दिन के लिए। एक देखो ऊपर कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके अड्डा का ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें आशुतोष त्रिपाठी मेरा नाम उस लिंक में लिखा हुआ है। और आज वो बैच आपके लिए दोबारा फ्री करूंगा जो मेरे स्टूडेंट अभी तक नहीं ले पाए हैं। उसमें तुमको C H S L, M T S, G D, I B, selection post, C G L, सभी के टेस्ट सीरीज, सभी के ई बुक्स, सभी के लिए बैच हैं, ठीक है ना, सभी के लिए बैच हैं। और आ, ये सारी चीजें, लेकिन उसके लिए एक छोटी सी कंडीशन है, ऐप डाउनलोड कर लो, क्योंकि मैं वो दूंगा कहां, कोई तो माद पॉकेट में थोड़ी भर दूंगा कि लो ये बैच है, कहीं देने के लिए तो आपको रोज डेढ़ जीबी मिलता है लल्ला, कर लो। और जो आपका जरूरतमंद दोस्त हो, गांव देहात में रहता है, उसको भी बोल दो यूट्यूब लाइव पे आओ, ये एक ऐप से बीस एमबी का रख लो, तुमको डेली का daily current affair, job notification, ये सब तो मिलता ही रहेगा सर ये बैच। और साथ ही साथ जो मेरा वरदान बैच है, जो मेरा वरदान बैच है, उस वरदान बैच को भी आज मैं इतने कम रेट पे कर दूंगा कि आप कहोगे गुरुजी सचमुच मजा आ गया, ठीक है ना। सबसे ज्यादा जरूरी यही है, मैं कह रहा हूं सबसे ज्यादा जरूरी यही है, मेरे जीवन का सबसे अच्छा बैच है वरदान बैच। इसकी पेड बैच की दो डेमो क्लास यूट्यूब पे भी पड़ी है, देख लेना। इसी लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में भी दोनों की लिंक लगवा दिया हूं, देख लेना कि वरदान बैच का जो पूरे जीएस का बैच है, क्रैश कोर्स बैच है, मैं पढ़ाता कैसा हूं पेड बैच में। उसके बाद तुम्हें लगे कि हाँ सर तुम बैच लो या मत लो, इससे भी फर्क नहीं पड़ता लल्ला, लेकिन वो दो क्लास भी देख लोगे ना तो दो नंबर मिल जाएगा, ये मैं लिख करके दे रहा हूं। और उन दोनों क्लास की लिंक मैं इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगवा दूंगा, लिंक पे क्लिक करके देख लेना, सिर्फ देख भर लो, मत लो बैच को, हम ये तक कह रहे हैं। और जिनको लेना होगा वो लेंगे, लेकिन जो लोग नहीं ले रहे हैं एक बार एटलीस्ट मेरे बैच को देख लेना, दो नंबर वहां से भी हैं, ठीक है ना। आ जाओ अगस्त, निम्न में से कौन घर, कौन शहर हर घर जल सर्टिफाइड राज्य बन गया है? हर घर सर्टिफाइड राज्य बन गया है, तो हर घर सर्टिफाइड राज्य ए ऑप्शन गोवा बन गया है। यूएफए महिला चैंपियंस लीग में खेलने वाली भारतीय कौन बनी है? सर वो बनी है बी ऑप्शन मनीषा कल्याण, ठीक है ना, मनीषा कल्याण। अगला, अभी हाल ही में भारत और किस देश के मध्य विनबैक्स 2022 नामक अभ्यास आ, किया गया है? विनबैक्स 2022 नामक अभ्यास किया गया है। विनबैक्स 2022 वियतनाम, ठीक है ना, विनबैक्स 2022 वियतनाम। निम्न में से किस स्थान पर सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सर इंदौर में मनाया गया है, ठीक है ना, इंदौर में।
हो सकता है पेपर में तुमसे ये पूछे कि ये किस नंबर का आयोजन हुआ है, ठीक है ना, क्योंकि मुझे लग रहा है इंदौर सब लोग रट के बैठे हैं, आयोजन किस नंबर का हुआ ये पूछ सकता है। अगला, केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला को अभी हाल ही में कितने समय का कार्य विस्तार दिया गया है? केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला के लिए, ठीक है ना, सी ऑप्शन एक वर्ष, एक वर्ष। पिच एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर रेलवे में भी current affairs, ये आपका क्लास इंपॉर्टेंट। भैया मैं लिख रहा हूं रेलवे के लिए मेरा वरदान बैच वरदान साबित होगा। अड्डा के चैनल पे पिछले चार साल से रेलवे मैं ही पढ़ा रहा था, अब इस बार इसलिए नहीं पढ़ा रहा हूं क्योंकि मैं धीरे धीरे बुजुर्ग होता जा रहा हूं। तो पवन सर हैं, नवदीप सर हैं और सर लोग भी पढ़ाएं। मैं सुबह current affairs और शाम को सात बजे, लेकिन वरदान बैच रेलवे, आईबी, CHSL सब के लिए वरदान साबित होगा, ठीक है ना, डी ऑप्शन। और आज इतने कम रेट पे ये आपको दे दूंगा, सर, बोल दूं एक बार मुंह से बोल दूं कितने में दे दूंगा? नहीं, नहीं बताऊंगा, हट। मंडला देश का पहला क्रियात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है, यह किस राज्य में स्थित है? पहले आखिरी तक रुके तो रहो, पहले current affairs तो पढ़ो। इसका राइट आंसर है सी, मध्य प्रदेश, ठीक है ना। और मेरे पे विश्वास करके वरदान बैच से जुड़ जाना, कसम बता रहा हूं, मुझे भी तो अपने इमेज की चिंता रहती होगी ना कि हजारों हजार स्टूडेंट देख रहे हैं, और उसकी दो दो वीडियो तो लिंक में लगी हैं, एक बार देख लेना बस तुम लोग। निम्न में से किसे दुनिया के दो हज़ार बाईस के निम्न में से किसे दो हज़ार बाईस के पुलित्जर पुरस्कार के लिए चुना गया है? सर पुलित्जर पुरस्कार के लिए चुना गया है फहमीदा अजीम को, ठीक है ना, फहमीदा अजीम को। और जो लोग अड्डा के ऐप पे मेरी क्लास ले रहे हैं आपके लिए तो मैंने लिंक ऊपर पिन करवा दिया है वरदान बैच का, उसके लिए आपको कोड उपयोग करना होगा वाई वन एट टू, ये कूपन कोड। और उसमें भी वरदान बैच में भी मैं आपको जानकारी दे दूं, ये जो आज का ऑफर रहेगा ये शुरू के तीन हजार छात्रों के लिए रहेगा। रीजन है वरदान ऑलरेडी तीन दिन से चल रहा है, वरदान ऑलरेडी तीन दिन से चल रहा है, तो शुरू के तीन हजार छात्रों के लिए मैंने अभी पेड वाले बच्चों के लिए लिंक लगवा दिया है, यूट्यूब वालों के लिए थोड़ी देर में लगवा दूंगा, ठीक है ना। और मैं आ, सच बताऊं ये कितने में आज वरदान है? निन्यानवे रुपये, निन्यानवे रुपये में है। ये कूपन कोड लगा के जो पेड बैच वालों बच्चों आप लोग मुझे देख रहे हो, देखो ऊपर एक लिंक दिया है, उस पर क्लिक कर लोगे तो तीन हजार छात्र, ठीक है ना, हमें लगता है आज पूरे दिन तो रहना ही रहना है, ले लेना, भरोसा कर लेना आशुतोष सर पे। मैं वचन देता हूं तुम लोग को, तुम चाहे आईबी देने जा रहे हो, CGL, CHSL, MTS, Madhya Pradesh, UP, Bihar, Karnataka, Assam, Haryana, Rajasthan, किसी भी राज्य का कोई एग्जाम देने जा रहे हो, वरदान बैच वरदान न साबित कर दिया तो मेरे जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी, ठीक है ना, इससे ज्यादा कुछ नहीं। और उसके दो डेमो क्लास यूट्यूब पे पड़े हैं, इसी बैच के डिस्क्रिप्शन में पड़े हैं, ले लेना, ठीक है ना, ठीक है ना। चलिएगा अगला, तो इसका ए ऑप्शन उत्तराखंड सही है। देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप में से किस राज्य में शुरू की जाएगी? ठीक है ना, देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप किस राज्य में शुरू की जाएगी? तो देश की पहली education township B option Uttar Pradesh. अगला, निम्न में से किसके द्वारा न्यू इंडिया नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है? डी ऑप्शन एम वेंकैया, ठीक है ना, एम वेंकैया को। अगला क्वेश्चन देखना, ठीक है ना, अगला क्वेश्चन देखना, निम्न में से किस स्थान पर भारत का, ठीक है ना, निम्न में से किस स्थान पर भारत का पहला थ्री डी पोस्ट ऑफिस शुरू किया गया है? A option Bengaluru. निम्न में से किस स्थान पर महाराष्ट्र का पहला दिव्यांग पार्क स्थापित किया जाएगा? ए ऑप्शन नागपुर, ठीक है ना, ए ऑप्शन नागपुर। मा आन नामक चक्रवात द्वारा निम्न में से किस देश में सबसे ज्यादा तबाही मची है? मा आन चक्रवात, डी ऑप्शन फिलीपींस। अगला, वन नेशन वन फर्टिलाइजर नामक, अच्छा इसमें किस ब्रांड के नाम से खाद बेचा जाएगा? भारत सरकार जारी करेगी, दैट इज भारत, ठीक है ना, किस ब्रांड नाम से? भारत। और राइट आंसर होगा दो अक्टूबर, राइट आंसर होगा दो अक्टूबर। निम्न में से किस दिन परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है सर बी ऑप्शन उनतीस अगस्त। भारत का पहला भूकंप स्मारक का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? भारत का पहला भूकंप स्मारक का, ठीक है ना, आ, ये तो इसका राइट आंसर है आपके ए ऑप्शन गुजरात, ठीक है ना, इसका राइट आंसर है आपके गुजरात, ठीक है ना, इसका राइट आंसर है गुजरात। अगले क्वेश्चन का आंसर करो, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये है, ठीक है ना, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये है, जरा बताइएगा इसका राइट आंसर क्या बनेगा, बताइए। B option Haridwar. Next, science behind Surya Namaskar नामक पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? Science behind Surya Namaskar, science behind Surya Namaskar doctor Munjpara Mahendra भाई। निम्न में से किस शहर में 300 मीटर लंबे अटल ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? A option Gujarat. किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने दुनिया का पहला सिंथेटिक भ्रूण विकसित किया है? पहला सिंथेटिक भ्रूण, डी ऑप्शन कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, यहां पे वो भी लगा लेना, ठीक है ना, कैम्ब्रिज, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी। वैसे इस ये ये कलर इसका मैच्ड नहीं है, ये ये वाला हो सकता है, कैम्ब्रिज, यस, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अभी हाल ही में लोक नृत्य गरबा, अब गरबा पूछ देगा, इस बार क्या आया भी था शायद CHSL के पेपर में। अमृत सांस्कृतिक विरासत में शामिल करने के लिए नामित किया किस राज्य में है? सर ये ऑप्शन गुजरात। राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय उद्योग लघु दिवस, राष्ट्रीय उद्योग लघु दिवस सी ऑप्शन अगस्त में, आ, आ, है, हाँ अगस्त किस दिन मनाया जाता है? सुमंग लीला किस राज्य में आयोजित होने वाला एक त्योहार है? सुमंग लीला किस राज्य में आयोजित होने वाला एक त्योहार है, ये आपको बताना है, बताइए। सुमंग लीला किस राज्य में? सर सुमंग लीला होता है आपके मणिपुर में। और अगला, अब जुलाई स्टार्ट करें, अब जुलाई स्टार्ट कर दिया जाए, बताइए, अब जुलाई को स्टार्ट किया जाए, क्या स्थिति, क्या आप कहेंगे कि अब जुलाई स्टार्ट कर दूं?
ठीक है, अब जुलाई स्टार्ट कर दे रहा हूं, ठीक है ना, अब जुलाई स्टार्ट कर दे रहा हूं, जुलाई। सब लोग रेडी हो? सब लोग रेडी हो? आइए, निम्न में से किसके द्वारा भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की गई है? अब मुझे पानी पी लेना चाहिए, इतने देर से आके रखा हुआ है और मैं सोच रहा हूं अढ़ाई सौ क्वेश्चन हो जाएगा तो पानी पी लूंगा। इधर आइए सर, इधर आइए, मैं पानी पी लेता हूं, तब तक आप लोग सर के साथ, साहिल सर के साथ पांच दस क्वेश्चन पढ़िए। साहिल सर प्लीज आइए, समय है ना, कितने बजे क्लास है?
तीन बजे क्लास है मेरी।
आप तीन मिनट पढ़ाइए, दो बज के चौवन मिनट तक, ठीक है,
चलिए ठीक है, मैं बच्चों को बता देता हूँ कि मेरी क्लास आप आ जाएंगे, आप पानी पीजिए आराम से।
ठीक है, तीन मिनट बाद मैं थोड़ा दो मिनट पानी पी लूं। सर आप क्वेश्चन करें?
सो, नमस्कार बच्चों, आ, सर की क्लास बहुत ज़बरदस्त चल रही है, बढ़िया चल रही है। दो चार क्वेश्चन मैं कराने का ट्राई करूंगा आपको। तो आगे बढ़ते हैं फटाफट से, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। निम्न में से किसके द्वारा दो हज़ार आई, दो हज़ार अट्ठाईस ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी की जाएगी? आप जल्दी से जवाब देंगे जब तक सर पानी पी लें, राइट? हाँ जी, तो इसका क्वेश्चन होगा बेटा ए, यानी कि लॉस एंजलिस। यहां पर आपको आंसर लगाना पड़ेगा ए। अगर आप ए लगा रहे हैं तो आपका आंसर करेक्ट है, और मानिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो ए आपने आंसर लगाना है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से, निम्न में से कौन अभी वीएलटीडी वाहनों को ईआरएसएस से जोड़ने वाला पहला राज्य बन गया है? आप आंसर देंगे इसमें से कौन सा राज्य करेक्ट आंसर होगा। तो बेटा हमारा करेक्ट आंसर होगा ए, दोबारा ए आंसर है, Himachal Pradesh is the correct answer, right. अगला क्वेश्चन जी, चलिए दो सौ छप्पन क्वेश्चन हो चुके हैं। निम्न में से किसे डेनियल अवार्ड दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया है? राइट, सचिन तेंदुलकर, अमिताभ बच्चन, नरेंद्र मोदी या फिर केपी कुमारन। बताइए बेटा क्या आंसर होगा? वेरी गुड, वेरी गुड। इसका आंसर होगा मेरे बच्चे, इसका आंसर होगा D, KP Kumaran. D is the hundred percent correct answer, right. आएंगे बेटा अगले क्वेश्चन पर, दो सौ सत्तावन क्वेश्चन। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भारत का पहला हंड्रेड परसेंट लैंडलॉर्ड प्रमुख बंदरगाह बन गया है, यह किस राज्य में स्थित है? काफी आसान क्वेश्चन और एग्जाम में कई बार आ चुका है। सर आप लौटना चाहेंगे वापस? आइए जी, बिल्कुल बिल्कुल, सर की वापसी हो चुकी है।
बिल्कुल, मैं आराम, thank you so much sir, आप दो मिनट संभाले।
राइट राइट, एक बार आप बोल दीजिए मेरी तीन बजे क्लास स्टार्ट है, जीके जीएस के क्वेश्चन की, बच्चे आ जाएंगे, ठीक है सर?
बिल्कुल भैया, तो सर की क्लास तीन बजे स्टार्ट है, पेड है ना सर?
नहीं नहीं, यूट्यूब।
अच्छा, तो सर की क्लास है भैया, उसमें जरूर जाइएगा, ठीक है ना, तीन बजे से। तो ये क्वेश्चन तो सर करा दिए, इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। अगला, निम्न में से किस स्थान पर पहली खेलो इंडिया महिला लीग शुरू हुई है? खेलो इंडिया महिला लीग शुरू हुई है, सी ऑप्शन नई दिल्ली। अगला, हर घर जल से प्रमाणित बुरहानपुर भारत का पहला जिला बन गया है, यह किस राज्य में स्थित है? यह किस राज्य में स्थित है? A option Madhya Pradesh, A option Madhya Pradesh. अभी हाल ही में भारत के पहले पैसेंजर ड्रोन का उद्घाटन किया गया, इसका नाम क्या है? भारत के पहले पैसेंजर ड्रोन का उद्घाटन किया गया, इसका नाम क्या है? वरुण। पैसेंजर ड्रोन का उद्घाटन किया गया है, इसका नाम है वरुण। अभी हाल ही में चर्चा में रहे राइट टू रिपेयर समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है?
Right to repair, right to repair समिति का अमिताभ कांत जी को नियुक्त किया गया है, अमिताभ कांत जी को, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस स्थान पर भारत के पहले इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज की शुरुआत किया जा रहा है? International bullion exchange C option Gujarat, international bullion exchange C option Gujarat, ठीक है ना, सी ऑप्शन गुजरात, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके, इसकी बैटरी लो हो गई। निम्न में से किसके द्वारा महिला वनडे वर्ल्ड कप 2025 की मेजबानी की जा रही है? महिला वनडे वर्ल्ड कप 2025 की मेजबानी भारत के द्वारा। अभी हाल ही में किस देश ने घोषणा की कि वह 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ देगा? किस देश ने घोषणा की? तो सर बी ऑप्शन रूस घोषणा किया है। निम्न में से किस स्थान पर 2028 पैरा ओलंपिक्स आयोजित किए जाएंगे? हो गया, 2028 पैरा ओलंपिक्स आयोजित किए जाएंगे। इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन अमेरिका। इसका राइट ऑप्शन है बी ऑप्शन अमेरिका। अभी नहीं, दो मिनट बाद। अगला, निम्न में से किस देश ने अपने वर्क फ्रॉम होम, ठीक है ना, वर्क, ये अपने वर्क फ्रॉम होम, हाँ वर्क फ्रॉम होम को क्या कर दिया है, आ, आ, वो किया है नीदरलैंड ने, ठीक है ना, और सर कानूनी मान्यता दे दी है नीदरलैंड ने, ठीक है, हाँ नीदरलैंड। अगला क्वेश्चन का आंसर करो, जब मैं बोलूं तो यही रहेगी अंदर, ठीक है ना। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है?
मैं सुन रहा हूँ पूरी क्लास कंटिन्यू देख रहा हूँ आप जैसे बोलना
ठीक है ना, कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? डी ऑप्शन 135। निम्न में से किसने भारत का पहला निफ्टी 50 ईटीएफ फंड लॉन्च किया है? निफ्टी 50 ई, तो केयरफुली सुनते रहिएगा क्योंकि ये लास्ट टेन मिनट्स, ठीक है, इंपॉर्टेंट, ठीक है।
पूरे कुल सुन रहा मैं
हाँ, तो ये लॉन्च किया है क्वांटम म्यूचुअल फंड ने,
मैं एक क्वेश्चन से लेके पूरा सुन।
ठीक है, क्वांटम म्यूचुअल फंड। भारत का पहला मंकी पॉक्स, अभी देखो कोरोना वायरस का केस था, अब मंकी पॉक्स का केस अभी हाल ही में किस राज्य में पाया गया? पहला केस किस राज्य में पाया गया है? सर बी ऑप्शन केरल में, ठीक है ना, बी ऑप्शन केरल में। नेक्स्ट, निम्न में से किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? मदर टेरेसा अवार्ड मेमोरियल से सम्मानित किया गया है बी ऑप्शन दिया मिर्जा। निम्न में से कौन विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में लॉन्ग जंप के फाइनल में पहुंचने वाले प्रथम भारतीय बन गए हैं? सर वो प्रथम बने हैं आपके मुरली श्रीकर। निम्नलिखित में से किस देश में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप, देखो क्वेश्चंस, क्वेश्चंस का लेवल सही लग रहा है ना, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस ना देखना पेपर में आएंगे, और इसकी पीडीएफ कल सुबह आठ बजे आपको दूंगा, ठीक है ना, कल सुबह आठ बजे आपको इसकी पीडीएफ दूंगा। निम्न में से कौन नए आईटी पोर्टल के साथ इंटीग्रेटेड होने वाला पहला बैंक बन गया है? सर कोटक महिंद्रा। अगला, निम्न में से किसने FIH women's hockey world cup 2022 जीता है? FIH women's hockey world cup 2022 जीता है डी ऑप्शन नीदरलैंड ने। निम्न में से किसके द्वारा हैप्पीनेस उत्सव मनाया गया है? हैप्पीनेस उत्सव दिल्ली के द्वारा। अब मेरी एक मिनट बात सुनिए सभी लोग, 275 क्वेश्चन पे आज का सेशन रोक रहा हूं। कल सुबह 8 बजे यहां से 400 क्वेश्चन पढ़ाऊंगा। रीजन है यार, मैं 2 घंटे से पढ़ाते पढ़ाते थक गया और मैं थके हुए उत्साह के साथ कुछ नहीं करता हूं। सब लोग लिख दो कल सुबह 8 बजे ssc adda यूट्यूब चैनल पे पेड बैच वालों। अब मेरी 2 मिनट की बात सुन लो। सबसे पहले जो लोग पेड बैच के हैं वो भी रुके रहें, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं। जो मेरे यूट्यूब पे हैं वो भी मात्र 2 से 3 मिनट मेरी बात सुनना, जेन्युइन लगे तो ठीक, नहीं लगे कोई बात नहीं। अभी भी 2 मिनट दे रहा हूं, वरदान बैच के लिए भी बता रहा हूं, जितने लोग हो रुके रहना। अभी भी 2 मिनट का टाइम दे रहा हूं। जिन स्टूडेंट्स के पास अड्डा का ऐप नहीं है यूट्यूब पे, वो डाउनलोड का लिंक लगा हुआ है, डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है ना, डाउनलोड कर लीजिए। क्योंकि अब मैं आपके लिए अपना वरदान बैच और वो जो 2000 वाला बैच है उसको फ्री कर दूंगा। वरदान बैच आज, चूंकि मैंने आपको एक छोटी सी बात बताई, कल हुआ यूं कि उड़ीसा की एक कोई लड़की मेरे टेलीग्राम आईडी पे, उस बच्ची की शादी उससे 10-12 साल ज्यादा एज वाले लड़के के साथ तय की गई। उसने मैसेज किया कि सर ऐसा ऐसा हो रहा है, सर मुझे इस बार एग्जाम निकालना है। जनरली मैं ध्यान भी नहीं देता, इग्नोर इट, किनारे करो। लेकिन अब कल किस्मत था, चला गया मेरा ध्यान। और उस बच्ची ने मुझसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट किया, सर आपका वरदान बैच। और उसने ना, मतलब सच कहूं, अगर मेरे बस में होता, बेटा मुझे नहीं पता आप मुझे सुन रही हो कि नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं पता कि आप मेरा ये लेक्चर देख भी रही हो कि नहीं, लेकिन आपके कल के एक मैसेज ने बहुत बड़ा परिवर्तन किया। और वो सिर्फ इतना परिवर्तन किया कि सिर्फ आपकी वजह से मैं हजारों स्टूडेंट को, मुझे नहीं पता किसकी मदद हो पाएगी किसकी नहीं, अपने वरदान बैच को उस कॉस्ट पे लाके दे दूंगा कि कंपनी को नुकसान ना हो, फायदा ना हो तो नुकसान भी ना हो। क्योंकि बैच वैच चलाने में ना ये इंटरनेट सैलरी फैलरी देने में कंपनी का पैसा लगता है, ये तो आप मानते होगे। तो मैं वरदान बैच के, मैं अपना वरदान बैच आज दो दो चीज फ्री कर रहा हूं, जरा सुन लेना। मैं अपने वरदान बैच, मेरा जो वरदान बैच है मैं आपको अभी दिखा भी दे रहा हूं, मेरा जो वरदान बैच है उस बैच को जो कि 20-30 रुपए के फायदे पे 140 रुपए में चला गया था, उसको मैं कर दे रहा हूं 99 रुपए में। लेकिन ये बैच उन स्टूडेंट्स को तुरंत मिल जाएगा जो कूपन कोड उपयोग करेंगे Y182, ये कूपन कोड, ये कूपन कोड उपयोग करेंगे और उन्हें वरदान बैच। और ये भी बता दूं, ज्यादा नहीं, ये सिर्फ 3000 छात्रों के लिए हो पाएगा, 3000, क्योंकि इससे ज्यादा मुझे परमिशन नहीं मिला। मुझे 3000 स्टूडेंट को फ्री बैच देने के लिए कहा गया था, मैंने 9000 को दिया है। गवाह हूं, यूट्यूब पे खड़ा हूं, 9000 बच्चे मेरे इस फ्री पेड क्लास का आनंद ले रहे हैं। 3000 स्टूडेंट जो शुरुआत के होंगे उनके लिए ये 99 में पड़ेगा। उसकी लिंक वरदान बैच की यूट्यूब पे पिन हो गई है, यूट्यूब के स्टूडेंट सिर्फ कमेंट बॉक्स में पिन करेंगे और उनको वो मिल जाएगा। और पेड बैच के मेरे स्टूडेंट्स, आपके लिए भी लिंक लगी हुई है, आप उस पर सिंपली क्लिक करेंगे और आप वरदान बैच तक पहुंच जाएंगे, ठीक है ना। और कोड क्या उपयोग करना है, वाई वन एट टू। मैं एक बार वरदान को दिखा दे रहा हूं, ठीक है ना, वरदान बैच को आपको दिखा दे रहा हूं। और वैसे तो आप लोग के लिए लिंक लगी हुई है, आप देखिए पेड बैच के स्टूडेंट्स में देखो लिंक लगा हुआ है यूट्यूब पे, सबसे ऊपर ब्लू कमेंट में लिंक लगा हुआ है, उस पर क्लिक करो और पहुंच जाओ, ठीक है। अब देखो ये बैच देखो, आप अपना ऐसे गूगल वरदान बैच दिखा दे रहा हूं, उसके बाद वो 2000 वाला ऐप डाउनलोड कर लियो, वो वाला भी, ठीक है ना। सृजन देखो कह रहे इनजस्टिस, बेटा इनजस्टिस नहीं है, किसी की मदद कर दोगे ना तो इनजस्टिस नहीं है। कुछ लोग का सिलेक्शन, मतलब तुम भी पढ़ लो ना, हो सकता है बेटा तुम इस योग्य हो, भगवान करें कि तुम और योग्य बनो, तुम डेढ़ हजार नहीं डेढ़ लाख भी ऐसे दे सको। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं लल्ला जिनके पास सौ रुपए भी नहीं होते हैं, तो क्या उनको पढ़ने का अधिकार नहीं? वो शून्य हो जाए नहीं ना। और अगर वो बच्ची मैसेज न की होती उड़ीसा वाली तो आज ये स्थिति भी ना आता, ठीक है। खैर अड्डा स्टोर पे जाओगे, यहाँ पे ये पहले लिंक को क्लिक करोगे, ऑल कोर्सेज यहाँ लिखा है ना, ऑल कोर्सेज, यहाँ पे ऑल कोर्सेज पे क्लिक करोगे, SSC पे क्लिक करोगे, SSC MTS पे करोगे, यहाँ पे देखो मेरा वरदान बैच है, ये वरदान बैच जिसका रेट था चार सौ उनतीस रुपए, चार सौ उनतीस रुपए। इस बैच में अभी रुको, ये आपको निन्यानवे का हुआ, लेकिन इसमें सुनो कि तुम्हें मिलेगा क्या क्या। इस बैच में तुम्हें मेरे करंट अफेयर की जो एक साल की किताब है उसकी ई बुक मिलेगी, ठीक है। निन्यानवे रुपए में देखो क्या क्या दे दूंगा तुम्हें आज, कि ये मेरा करंट अफेयर की किताब जो एक साल की लॉन्च हुई है उसकी ई बुक तुम्हें मिल जाएगी, तीन हजार स्टूडेंट को मिलेगी। तीन हजार एकवां स्टूडेंट सिर्फ मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे भला बुरा कह सकता है, गुरुजी आप कहे थे हमें मिला नहीं, तो मैं कहूंगा लिंक भी पिन करवाया था ना, एक बार क्लिक करते निन्यानवे रुपए कोई वो नहीं है। बीस क्लास इस, इसमें मैं ले रहा हूं, बीस क्लास। उसके अलावा इकहत्तर test series GS current affair की, हिस्ट्री की, पॉलिटी की, केमिस्ट्री की, फिजिक्स की, बायो की, सबकी टेस्ट सीरीज, जियोग्राफी की, पॉलिटी की, इकोनॉमिक्स की, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, सारी टेस्ट सीरीज इसमें लगा दिया हूं, टॉपिक वाइज लगा दिया हूं, प्रैक्टिस सेट। अब देखो ये वीकली करंट अफेयर, मैं जितना करंट अफेयर पढ़ाता हूं उसके वीकली करंट महीने जो मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं ना, दिसंबर 2022 का टेस्ट, नवंबर 2022 का टेस्ट, उसी तरीके से अक्टूबर 2022 का टेस्ट, इतनी कोशिश करूंगा तुम्हारे सिलेक्शन के लिए, अगर तुम पलेथी मार करके टेबल कुर्सी पे कहीं बैठ करके पढ़ दिए ना तो MTS, आईबी, CGL, CHSL सब निकलेगा। उसके अलावा आप जानो, इसके अलावा मेरा ये जो मेरा मेन कोर्स, इसमें अभी तीन से चार क्लास हुई हैं जिसकी रिकॉर्डेड वीडियो आपको दे दी जाएंगी। और मैं वरदान में पढ़ाता कैसा हूं ये जानने के लिए इसी लेक्चर के नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे दो वीडियो, इसके शुरू के दो चार लेक्चर आज तक हुआ है, दो लेक्चर यूट्यूब पे पड़े हैं, आप देख सकते हैं कि मैं पढ़ाता कैसा हूं, थियरी से पढ़ाता हूं, कॉन्सेप्ट से पढ़ाता हूं। वरदान में मैं वो एमसीक्यू नहीं करवाता हूं, यूट्यूब पे पढ़ा है। ये सब कुछ, ये पूरा वरदान बैच आपको चार सौ उनतीस रुपए का जो वरदान बैच है, मैं कूपन कोड क्या है लल्ला यहां पे लगा के देख लेते हैं एक बार कूपन कोड को। कूपन कोड है वाई वन एट टू, ये आ गया वाई वन एट टू, अप्लाई कर दिए, नाइन्टी एट रुपीज का हो गया, ninety eight point six seven. अड्डा के ऐप के माध्यम से लोगे दो चार रुपए और कम हो जाएगा, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। हाँ, एक चीज का वचन दे दूंगा, एक चीज का वचन दे दूंगा, वरदान बैच के मेरे स्टूडेंट जानते हैं जो यूट्यूब पे अभी मुझे लाइव देख रहे हो, ईमानदारी से बता देना, जी जान लड़ा दिया हूं कि नहीं वरदान बैच में, ठीक है ना, जी जान लड़ा दिया हूं कि नहीं। और इसी के थंबनेल पे, जो थंबनेल आज लगा है ना, उस पे आपको मेरी इसकी वीडियो कोर्स मिल जाएगी देखने के लिए। ये देखो, ये दोनों अगर आप खोलोगे ना, दोनों मेरी डेमो क्लास हैं, ये देखो दोनों लगा दिया हूं। बैच लो या मत लो, मैं ये तक कहूंगा, ये दो क्लास भी देख लोगे वरदान बैच की ना, दो से तीन नंबर मिल जाएगा। ये बैच ठीक है सर, हमें नहीं निन्यानवे रुपए देना सर, आप लूट लिए ये के लिए, कुछ भी बोल सकते हो यार, वो तो आपकी इच्छा है, लेकिन एक काम तो कर सकते हो ना, फ्री के ये दो क्लास तो देख सकते हो ना जल्दी से। जल्दी क्यों? क्योंकि हो सकता है तुम्हें ये अच्छी लग जाए, अपने निर्णय पे सोचना पड़ जाए, तो उस समय फिर तुम्हें याद आएगा कि सर हम निन्यानवे रुपए में ये बैच लेना चाहते हैं, तो मैं कहूंगा लल्ला ले लो। तो इसलिए ये दो मैंने डेमो क्लास, इसी ये एक्चुअली डेमो नहीं है, ये मेरे क्लास की ही, मेरे पहला दूसरा ये क्लास है, मैंने बस आपके लिए इसको डेमो नाम पे लगवा दिया है। जाके इस पे ऐसे क्लिक मार देना और यहां पे मैं पढ़ाता हुआ मिल जाऊंगा। ये देखो, ये पढ़ाता हुआ मिल गया, ये फ्री है, देख लेना ना कि मैं कैसे पढ़ाता हूं, समझ में तो आना चाहिए कि ऐसे ही बकबक कर देने से थोड़ी कोई यार, एक एक रुपए माँ बाप बड़े मेहनत से कमाते हैं, ऐसे मत लगा देना, पहले देखना, ट्रस्ट करना, वेरीफाई करना लग, और फिर भी नहीं लेना है तो इन दो क्लास के कम से कम नोट्स बना लेना। मैं लिख के दे रहा हूं, दो नंबर इन्हीं दो क्लास में से हैं, ये भी मैं कहने के लिए तैयार हूं, ठीक है ना। यही दो क्लास दो नंबर इसमें से आ जाएंगे। उसके अलावा आप जानिए, उसके अलावा आपको बताएं, ये चीज तो हो गई, ये चीज तो हो गई वरदान। अब जो लोग ऐप डाउनलोड कर लिए हो, जिनके पास ऐप है लल्ला, जरा सा वो देखें। इसी SSC में आओ, SSC, SSC MTS में आ जाओ, यहां व्यू ऑल लिखा है, व्यू ऑल कर दो। व्यू ऑल करने के बाद देखो यहां पे एक SSC के ऑल कोर्सेज हैं, ये दो हजार रुपए में है, ये उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए में है, दो हजार रुपए में। मैं कोड बता रहा हूं फ्री, क्यों कहा था कि ऐप डाउनलोड कर लो, ये लो यहां पे लगा दो फ्री, क्या लगा दिया, एफ आर डबल ई, आ जाओ लगा देते हैं, F R double E free लगा दिए, लो जीरो हो गया। ये हैं आशुतोष त्रिपाठी सर, आपको टेस्ट सीरीज भी दे दिए, ई बुक्स भी दे दिए, वीडियो लेक्चर भी दे दिए, बस जान नहीं दे पाऊंगा क्योंकि अगर जिंदा रहूंगा तो दोबारा फिर कुछ और देने के योग्य रहूंगा, ठीक है ना। तो ये वीडियो कोर्सेस, अपना वादा पूरा किया, अब बस एक काम और कर लो। आपके चाहे मेरे पेड वाले स्टूडेंट जितने ने मुझसे कहने पे, मेरे भरोसे पे, जिस तरीके से मैंने इस बैच में आपको यकीन दिलाया, ये वरदान बैच लिंक पे क्लिक करके लल्ला निन्यानवे रुपए का ले लो। तुम किसी भी राज्य से हो, किसी भी जिला से हो, कोई भी एग्जाम दे रहे हो, वरदान वरदान साबित होगा। ये मैं वचन दे के जा रहा हूं। इस चैनल पे पिछले चार पांच साल से पढ़ा रहा हूं, जो मुझे जानता होगा वो मेरी ईमानदारी और मेरी बातों को अच्छे से समझता होगा। निन्यानवे रुपए में कुछ होगा नहीं, ना मैं अंबानी जी जैसा बन जाऊंगा, न ही आप कोई रंक गरीब बन जाएंगे, लेकिन एक विश्वास होता है, एक ट्रस्ट होता है। अगर मान लो मैं नहीं पढ़ाया, नहीं सिलेक्शन हुआ, अगली बार आओगे मेरे पास? नहीं आओगे। बात निन्यानवे रुपए की नहीं है, बात है सिलेक्शन की। और निन्यानवे रुपए में test series, video course, e books, history, polity, geography, economics सब पढ़ा रहा हूं। दिल से बताओ क्या कर दूं, और मेरी जगह तुम होते तो क्या कर सकते थे? सही है ना? तो एक बार इस लिंक के ऊपर देखो, ऊपर जो लिंक पिन है उस लिंक पे जाकर के क्लिक कर दो, ठीक है ना। उस लिंक पे जाकर के क्लिक करो और वरदान बैच तुम्हारा। इसके जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं, आज के current affairs के जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं, वो कल सुबह आठ बजे पढ़ाऊंगा और उसके बाद उसकी पीडीएफ दूंगा, ठीक है ना, उसके बाद उसकी पीडीएफ दूंगा। एक बात अब जाते जाते, आज जो मैंने current affairs पढ़ाया, कंटेंट कैसा लगा उसका ईमानदारी से बताओ, क्योंकि अभी उसके डेढ़ दो सौ क्वेश्चन बचे हैं, वो मैं कल सुबह आठ बजे पढ़ाऊंगा। थकान हो गई यार, तो समझ रहा हूं मैं कोई चीज नहीं छुपाता। और हाँ, एक और मात्र एक रिक्वेस्ट, एक बार भरोसा करके वरदान बैच से जुड़ जाओ, ठीक है ना। मैं लिख करके दे रहा हूं, तुम्हारे मुंह से वाह न निकलवा दिया पढ़ा पढ़ा। और जो मेरे दोस्त हैं, अगर मेरे दोस्त वरदान बैच वाले यूट्यूब पे मुझे सुन रहे हो, तो दोस्त इन दोस्तों को भरोसा दिलाने के लिए कमेंट सही में, हंसी मजाक में नहीं यार, क्योंकि बात बहुत सीरियस है, एक बार कमेंट करो कि मैं वरदान बैच में पढ़ाता कैसा हूं, मेरा कंटेंट कैसा होता है। लाइव लोगों को लाइव में पता चलना चाहिए, पीठ पीछे तो सौ लोग सौ बात बोलते हैं। तो हमको लग रहा है कि अभी करीब दो हजार ढाई हजार स्टूडेंट यूट्यूब पे हैं, कम से कम दो सौ तो मेरे वरदान के होंगे। प्लीज यार वरदान बैच वालों, अगर मैं अच्छा पढ़ाता हूं तो यस कमेंट करो, यस।
कोई दबाव नहीं। अगर गंदा पढ़ा रहा हूं तो नो कर दो, मार्केट मेरा खराब हो जाने दो, बिगाड़ दो, लेकिन अगर भगवान है ऊपर ईमानदारी जैसी कोई चीज है तो यस कमेंट करना अगर मैं अच्छा पढ़ाया हूं तो, क्योंकि इनका भी निन्यानवे रुपए खर्च होगा ना, पांच सब्जेक्ट उसमें पढ़ाऊंगा यार, समझ रहे हो। तो देखो मेरे पेट वाले बच्चे यस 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 यस, अरे तुम लोग यूट्यूब पे जाके कमेंट करो, यूट्यूब पे जाके कमेंट करो, ठीक है ना। वैसे यूट्यूब पे भी यस के कमेंट आने लगे, ठीक है।
बिल्कुल सर।
आप कुछ कहना चाह रहे हैं सर?
सर बिल्कुल, पिछले दो घंटे से लगातार मैं भी लगा हुआ हूँ और इस क्लास को प्रॉपरली देख रहा हूँ। और सर जो कंटेंट का आप स्तर पूछ रहे थे ना, मैं अपनी तरफ से कहता हूँ super,
हम्म thank you so much sir, thank you so much.
एकदम सुपर, क्योंकि current affairs को मैं भी बहुत क्लोजली देखता रहता हूँ और आज जो देखा है सर, मजा आ गया।
Hmm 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 हम्म हम्म
देखो भैया।
ठीक है, तो थैंक यू सो मच. वरदान बैच है, लिंक लगी हुई है, तीन हजार तीन हजार एकवां स्टूडेंट आके हमको गाली दे देगा, गुरुजी आप निन्यानवे में नहीं दिए, निन्यानवे नहीं छियानवे सत्तानवे भी हो जाएगा, लेकिन तीन हजार के लिए, ठीक है ना। और कल सुबह इसका सेकंड पार्ट बना। और अब जितने के जितने लोग हो, आ, साहिल सर की क्लास चल रही है जीएस की, मेरे छोटे भाई की तरह ssc adda पे जो भी पढ़ा रहा है जीएस टीम खास करके, एक होता है ना ये मेरा सगा लड़का है जीएस वाला, ये मेरा सगा भाई है, जीएस वाले मेरे सगे भाई हैं, सब लोग साहिल सर की क्लास में जाओ, एक आध गिलास पानी पी लो, चाय पी लो, मैं ये नहीं कहूंगा कि तुरंत पहुंच जाओ, लेकिन पांच मिनट बाद सब लोग साहिल सर की क्लास में जाना, ठीक है ना। Thank you so much. मैं वरदान बैच में कल दोपहर तीन बजे तुम लोग का इंतजार करूंगा, ठीक है। सब लोग जुड़ जाना, लिंक लगी हुई है, क्लिक करो और पहुंच जाओ। अब वो फ्री वाला ले लेना, वो जो फ्री वाला बैच बताया हूं उसको ले लेना। देखो ssc में जाना, यहां जाना, ssc MTS में जाना, यहां व्यू ऑल पे क्लिक कर देना। जो मैंने कहा था दो हजार रुपए का फ्री बैच, वो ये, ये देखो ये है ना उन्नीस सौ निन्यानवे में, इसमें test series, video course, e book सब कुछ है ना, इस पे क्लिक करके फ्री कोड लगा देना, ये वाला तो ले ही लेना, ठीक है ना। F R double E free code लगाए, ये फ्री, ये अप्लाई किए, ये जीरो, ठीक है। हाँ नहीं वीडियो देखो, कुछ दोस्त हमारे कह रहे हैं कि सर वीडियो ऑन कर दीजिए। लल्ला वीडियो इसलिए ऑन नहीं कर सकता कि पेड बैच में अभी भी सात हजार स्टूडेंट हैं, तीन ही हजार की सीट है, आज संडे है, टेक्निकल की टीम कोई आई नहीं है, तुरंत सिस्टम शट डाउन हो जाएगा, बैठ जाएगा, समझ रहे हो। ये आप लोग का प्यार सपोर्ट है कि सात नौ हजार लड़के थे, लेकिन अब एक दो हजार कम हो गए। तो मैं जैसे ही वीडियो ऑन करूंगा धड़ से सब शट डाउन हो जाएगा। किसी फुल बैच में आना, या मैं व्यवस्था करूंगा एक डाउट क्लास के नाम पे क्लास क्रिएट करूंगा अपने सॉफ्टवेयर पे, वहां आप लोग से किसी दिन बात करूं। यूट्यूब वाले भी सारे बच्चे आ जाएंगे, समझ रहे हो मेरी मजबूरी, सब ध्वस्त हो जाएगा। थैंक यू सो मच. सुबह आठ बजे मिलते हैं, वरदान की लिंक लगी है। Tata bye bye, thank you so much. अभी।